वेलकम बच्चों, मैं प्रवीण अरोड़ा टीम CLC से केमिस्ट्री फैकल्टी। हमारा जो इस साल का ड्रीम एग्जाम JEE 2022 है, इसका, इसकी प्रिपरेशन के लिए जो DCM शुरू हुआ है, DCM का जो आपका सेकंड पेपर है केमिस्ट्री का, जीओसी पीओसी पेपर आपने दे लिया है, नो डाउट अच्छा हुआ होगा। फिर भी आपके कुछ डाउट हैं, वो डाउट क्लियर करने के लिए सॉल्यूशन आप देखें, इसमें आप, आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। तो जीओसी पीओसी दो टॉपिक को कवर करता हुआ पहला पेपर अपन ले रहे हैं JEE मेन का। JEE मेन के इस पेपर में 30 प्लस 10 टोटल 40 क्वेश्चन इन्वॉल्व है बेटा। फर्स्ट 30 में आपके पास सिंगल करेक्ट का क्वेश्चन है, नेक्स्ट 10 के अंदर इंटीजर वैल्यू के लिए अपन कहें तो इंटीजर के क्वेश्चन है। सबके लिए अगर करेक्ट आंसर है तो 4 मार्क्स का है, और अगर, अ, क्वेश्चन गलत होता है तो माइनस वन, उसके लिए अपन कहें तो नेगेटिव मार्किंग रहेगी। चलिए देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 में देखें, if a compound contain both N and S, nitrogen sulphur अगर प्रेजेंट है, the ion present in Lassaigne extract. यदि मॉलिक्यूल में नाइट्रोजन सल्फर दोनों ही उपस्थित हों तो लेसाने निष्कर्ष में उपस्थित आयन होगा। लेसाने सॉल्यूशन बनाया जाता है ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के लिए, जो कार्बन जो अपने एलिमेंट के डायरेक्ट टेस्ट नहीं दे पाते हैं उनका एलएस हम तैयार करते हैं, लेसाने निष्कर्ष तैयार करते हैं। उसमें नाइट्रोजन सल्फर दोनों की प्रेजेंस होने पे, अगर मॉलिक्यूल में दोनों प्रेजेंट हैं तो उसके लिए जो आयन टेस्टिंग के लिए होगा वो इन 4 ऑप्शन में से अपन को चेक करना है क्या होगा। बोले तो साइनाइड आयन नहीं, ये नहीं चलेगा। नेक्स्ट थायोसाइनो, ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर है, कार्बन का मॉलिक्यूल है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है और नाइट्रोजन सल्फर की वो प्रेजेंस दे रहा है तो यही रहेगा। और अकेला इंडिविजुअल, अ, अपन कहें तो एन और सल्फर, ये भी रॉन्ग है। नेक्स्ट अपन कहें तो ये सी एन एस नहीं, ये भी नहीं होगा। साथ में अपन कहें तो ये एन ओ टू नेगेटिव। तो यहाँ अपने को जो कहा गया था वो डिजायर अपनी कंप्लीट होती है किसमें, ये थायोसाइनो ग्रुप होगा। तो ये आपका आंसर रहेगा, सेकंड करेक्ट आंसर है। हाँ जी, इस क्वेश्चन में देखिए, arrange the following compound in increasing order of length of their C N bond. ये जो कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड है, कार्बन नाइट्रोजन जो बॉन्ड है, इसकी लेंथ के ऑर्डर में अपने को सेटल करना है कि लेंथ हाईएस्ट है उसको अपने को मैक्सिमम लेंथ पे रखना है, जहां स्मॉलेस्ट है उसको सबसे लास्ट में रखना है। तो ऑर्डर दिए हुए हैं आपको, ऑर्डर देख करके ये चारों मॉलिक्यूल देख करके एक बात डिसाइड करें। यहाँ पे नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस करेगा, इसलिए बॉन्ड में डबल बॉन्ड करेक्टर, स्मॉल होने का करेक्टर होगा, जबकि यहाँ ऐसा नहीं है, ये परमानेंट सिंगल बॉन्ड। यहाँ पे अपन कहें परमानेंट डबल है, इसके सिंगल होने का कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन यहाँ का लोन पेयर इसे भी डबल बॉन्ड करेक्टर देगा। तो परमानेंट सिंगल रहने वाला है ये और परमानेंट डबल रहने वाला है ये। तो मैक्सिमम लेंथ होगी सेकंड की, मिनिमम लेंथ होगी थर्ड की। पहले तो इस पे काम कर लो अपने ऑप्शन में। तो अगर अपन कहें मैक्सिमम सेकंड की तो ऑप्शन ये ठीक लग रहा है, मैक्सिमम सेकंड की ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। तो अच्छा यहाँ पे भी सेकंड ही आ रहा है, तो ये तो मैक्सिमम वाला केस तो अपने को सॉल्व नहीं करा पा रहा। मिनिमम अपन कहें तो थर्ड की, तो मिनिमम थर्ड की नहीं है इसलिए फर्स्ट ऑप्शन गलत है।
मिनिमम थर्ड की है इसलिए चल सकता है। और देख लो यहाँ पे मिनिमम थर्ड नहीं है छोड़ दो, मिनिमम थर्ड नहीं है छोड़ दो। तो ये लो क्वेश्चन सॉल्व हो गया भैया, ये आपका आंसर था, थर्ड आंसर आएगा। Second third, second highest third minimum, क्योंकि वो डबल है सबसे छोटा बॉन्ड होगा, सिंगल है सबसे बड़ा बॉन्ड होगा। डबल बॉन्ड कैरेक्टर दोनों में है, लेकिन दोनों में से यहाँ वाला रेजोनेंस डोमिनेट है, ये वाला, तो इसलिए डबल बॉन्ड कैरेक्टर या अपन कहें तो लेंथ को कम करने का काम फोर्थ में ज्यादा होगा, फर्स्ट में अपन कहें तो उतना नहीं, तो इसलिए ये ऑर्डर आपका फाइनल रहा, थर्ड आंसर इसके लिए फाइनल रहा। अगले क्वेश्चन में which of the following alkenes has a hyperconjugation structure that show geometrical isomerism? Molecule दिए हुए हैं, आपको उसकी हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर में जाना है, अतिसंयुग्मित संरचना में देखना है जो जीआई शो करे, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, ज्यामितीय समावयवता शो करे। देखो बेटा, आपको जो मॉलिक्यूल दिए गए हैं उनके हाइपर कॉन्जुगेशन में जाकर के हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर में जीआई की बात करनी। तो अगर मैं यहां कहूं तो मुझे मालूम है ये वाले जो अल्फा एच है, हाइपर कॉन्जुगेशन एक इन पे अल्फा एच से होता है, ये वाले अल्फा एच हाइपर कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व होंगे, लेकिन उस हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर में जीआई का चांस होगा क्या? नहीं होगा। वजह सुन लो, वजह ये है अगर कोई टर्मिनल कार्बन है वहां का एच हाइपर कॉन्जुगेशन करेगा तो इस टाइप से यहां पे डबल बॉन्ड आएगा, लेकिन अपन जानते हैं यहां पे रिमेनिंग दोनों वैलेंसी एच एच रहेंगी, सेम रहेंगी, तो आप इस बॉन्ड में कैसे जीआई का कैरेक्टर बता सकते हो? वही सेम प्रॉब्लम यहां रहेगी, तो ये अपने आंसर से बाहर हो गया। एज यूजुअल यहां जाएं तो भी बात नहीं बनेगी, ये डबल बॉन्ड है, हाइपर कॉन्जुगेशन यहां से यहां से यहां से कहीं से भी कराओगे, टर्मिनल कार्बन से कराओगे, और टर्मिनल कार्बन पे आने की वजह से डबल बॉन्ड जो जनरेट होगा वो जीआई के लिए कैपेबल नहीं होगा। यहां जब जाते हैं अपन तो यहां वाले में ये टर्मिनल, ये टर्मिनल, लेकिन ये वाला एच नॉन टर्मिनल है, और यहां से बात बन जाएगी। कैसे देखो, कार्बन कार्बन डबल है, यहां पे आपके पास क्या था, ये जो मॉलिक्यूल है कार्बन कार्बन डबल, ये आपके पास यहां वाला जो ये ग्रुप है, यहां ये जो एच दिया हुआ, ये वाला शो कर रहा हूं मैं, इससे अगर मैं यहां पे हाइपर कॉन्जुगेशन करवाता हूं तो हाइपर कॉन्जुगेशन के बाद की सिचुएशन क्या होगी, कार्बन कार्बन डबल आ जाएगा, यहां अपन कहें तो ये पोजीशन आ जाएगी, और यहां एक, एक एच जो है विदाउट बॉन्ड के रहेगा, ये वाली पोजीशन आती है, लेकिन एक एच यहां पे क्या होगा, बॉन्डिंग में होगा। तो ये जो पोजीशन है, तो अगर आप देखते हैं तो ये बिल्कुल जीआई की जो कंडीशन होती है उसे फुलफिल कर रहा है। ये मैथिल है, ये एथिल है, ये एच है और ये मिथाइल है, तो ओवरऑल यहाँ जीआई की कंडीशन बन रही है, तो यही आपका परफेक्ट आंसर है। यहाँ जाओगे फोर्थ में तो वही प्रॉब्लम, सभी एच हाइपर कॉन्जुगेशन वाले टर्मिनल हैं तो बात नहीं बनेगी। तो क्वेश्चन समझ में आया होगा क्या है, ये था भाई।
नेक्स्ट देखें इसके बाद, हाँ जी बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है aniline has high boiling point, high vapour pressure at 100 degree, insoluble in water, aniline therefore separated by. ये बेटा पीओसी का क्वेश्चन है। एनिलीन का क्वथनांक हाई है, 100 डिग्री पर हाई, उसके लिए उच्च वाष्प दाब है, जल में अविलेय है, इसके लिए पृथक्करण की कौन सी विधि। देखो बेटा बात यहाँ जो की पॉइंट दिए गए हैं उस की पॉइंट के अकॉर्डिंग हमें समझ में आ रहा है कि डिस्टिलेशन प्रोसेस हमें काम में लेना होगा, क्योंकि आ, बात किसकी चल रही है, बॉइलिंग पॉइंट की। तो बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस जहां होता है मटेरियल में, इम्प्योरिटी में बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस है, वहां पे अपन डिस्टिलेशन प्रोसेस काम में लेते हैं। तो पहले तीनों ऑप्शन देखो डिस्टिलेशन के ही, लास्ट वाला ऑप्शन यहां नहीं बैठेगा, सब्लिमेशन की बात यहां नहीं आएगी। अब लेकिन बात आती है डिस्टिलेशन में, तो देखो तीनों डिस्टिलेशन की अलग अलग कंडीशन है। सिंपल डिस्टिलेशन आप उस केस में काम में लेते हैं जहां बॉइलिंग पॉइंट का एक मेजर गैप हो मटेरियल और इम्प्योरिटी में, तो यहां ऐसा नई कंडीशन है। ये जो कंडीशन दी हुई है कि मतलब हमारा जो मटेरियल एनिलीन है वो 100 डिग्री सेंटीग्रेड, जो मतलब वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है, वहां पे अपन कहें तो उसका हाई वेपर प्रेशर आ जाता है। इसका मतलब वो स्टीम वोलेटाइल है, स्टीम से अपन उसको क्या कर सकते हैं, वेपर में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो स्टीम वोलेटाइल है। और एक दूसरी कंडीशन ये जो हिंट दे रहा है वाटर में वो इनसोल्यूबल होता है, तो बोले तो इस वजह से यहां पे आपका सिंपल डिस्टिलेशन नहीं स्टीम डिस्टिलेशन ज्यादा बेहतर है। डिस्टिलेशन एट लो प्रेशर, ये कंडीशन किसके लिए अप्लाई होती है, जो स्पेंट लाई है, स्पेंट लाई से ग्लिसरॉल को जब सेपरेट करना होता है, एक ऐसा मटेरियल जो अपने बॉइलिंग पॉइंट पर अपन कहें तो डिकम्पोज हो जाता है, वहां पे अपन डिस्टिलेशन एट लो प्रेशर वाला यूज करते हैं, तो यहाँ पे ये भी नहीं आएगा। तो ओवरऑल यहाँ जो आंसर रहना है वो क्या रहेगा, भाप आसवन, साधारण आसवन, निम्न दाब पर आसवन। साधारण आसवन आप काम में लेते हो, जिसमें अपना एनसीईआरटी के एग्जाम्पल की बात करें तो अगर एनी, एनिलीन के अंदर क्लोरोफॉर्म है और ये वाला आपका स्पेंट लाई वाला जो एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो यहाँ पे अपने ये जो दो कंडीशन थी इन पे गौर करना था। उसका हंड्रेड डिग्री पे प्रेशर हाई है और वो वाटर के अंदर क्या है, इनसॉल्युबल है, तो स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसेस भाप आसवन विधि से हम उसे अलग करेंगे। नेक्स्ट कहें इसके बाद the increasing order of acidic strength of following acid. Acidic strength बतानी है, मॉलिक्यूल गिवन है, एसिडिक बिहेवियर देखें, कार्बोक्सिलिक गिवन है, कार्बोक्सिलिक गिवन है, कार्बोक्सिलिक गिवन है, कार्बोक्सिलिक और इधर ये सल्फोनिक। तो बोले तो यहाँ पे अगर अपन एसिडिक ग्रुप देख रहे हैं तो ये आइडेंटिफिकेशन जरूरी थी। बोले तो एक सीक्वेंस में देते देते यहाँ पे एक Best ग्रुप दे दिया सल्फो, तो आपको मालूम है कार्बोक्सिलिक से ज्यादा एसिडिक बिहेवियर किसका होता है, सल्फोनिक का होता है। तो सल्फोनिक है तो इसे तो नंबर वन पे लेना ही है, फोर नंबर वाले को नंबर वन पे लेना है, इसका मतलब ये दोनों आंसर आपके नहीं है।
आपका आंसर इन दोनों में से, क्योंकि फोर फोर टॉप पे दिया हुआ है, देना ही है। अब बात रही इन तीनों में, इन तीनों में आप ये देख लो बेटा, नाइट्रोजन का प्लस एम लगता है, कार्बोनिल का माइनस एम लगता है, इस ऑक्सीजन का प्लस एम लगता है। प्लस एम वाले एसिडिक बिहेवियर को डिक्रीज करते हैं तो फोर के बाद आपको टू लेना चाहिए, फोर के बाद टू आपका इस ऑप्शन में है, इसका मतलब फर्स्ट भी छोड़ दीजिए, थर्ड आपका कंफर्म आंसर रहा। और उसके बाद इसने क्या लिया है, थ्री और फिर वन, क्यों? क्योंकि यहाँ आप जानते हो प्लस एम इसका Best होता है नाइट्रोजन का, ऑक्सीजन का पुअर होता है, तो जहां पर डोनर पुअर है वो एसिड के लिए ज्यादा फेवरेबल कंडीशन है, तो बिल्कुल राइट है, थर्ड आंसर आपको इसमें देना चाहिए। नेक्स्ट देखें इसके बाद, the correct order of stability of following carbocation, given cation की स्टेबिलिटी बतानी। बेटा यहाँ एक पॉजिटिव चार्ज है जिसे स्टेबल करने के लिए यहाँ का हाइपर कॉन्जुगेशन काम करेगा, इंडक्टिव काम करेगा, बट उसे अनस्टेबल करने में इसका माइनस आई भी काम करेगा। ये था। अगले में जाओगे तो ये जो प्लस था उसके लिए अल्फा एच का नंबर थ्री और टू फाइव हो गया, तो पहले वाले से बेटर कंडीशन है और बहुत साइड से सपोर्ट है, लेकिन ये वाला जो ग्रुप है वो माइनस आई का तो काम कर ही रहा है, ये एक नेगेटिव फैक्टर है, बट उससे बेटर लगाइए क्योंकि वहां पे अल्फा एच टू है, यहाँ अल्फा एच फाइव है, स्टेबिलिटी फैक्टर ज्यादा है। और दूसरा अपन कहें तो कार्बोनिल की डिस्टेंस भी बढ़ रही है। और अगर आप यहाँ लास्ट वाले में जाते हैं तो यहाँ तो बहुत अच्छी कंडीशन है, ऑक्सीजन का ये लोन पेयर आकर के क्या करेगा, ऑक्टेट कंप्लीशन वाला रेजोनेंस करेगा, तो रेजोनेंस तो बाकी किसी में आया ही नहीं। हाँ, किसी को लगता है कि हम ऐसा रेजोनेंस करेंगे तो ये रॉन्ग है बेटा, ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप यहाँ पे ओ पे प्लस ले आए और कार्बन का प्लस सेटिस्फाई कर दें, नहीं हो पाएगा। तो यहाँ इन तीनों में से सबसे Best थर्ड है, थर्ड की स्टेबिलिटी हायर है, थर्ड यहाँ दे रहा है, थर्ड यहाँ दे रहा है, तो इसका मतलब फोर्थ छोड़ दो, फर्स्ट छोड़ दो। थर्ड के बाद आपको क्या लेना था, टू और वन में से टू लेना था, तो इसलिए आपके पास जो आंसर रहेगा वो कौन सा रहेगा, थर्ड, ये आंसर रहेगा बेटा इसका three two one. Question number seven, compare resonance energy of following. देखो रेजोनेंस एनर्जी के लिए आपके पास कंसेप्ट क्या होता है, रेजोनेंस एनर्जी सिस्टम की स्टेबिलिटी के डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होता है। सिस्टम अगर स्टेबल है तो उसके लिए रेजोनेंस एनर्जी हाई है, सिस्टम अनस्टेबल है तो रेजोनेंस एनर्जी क्या है, लीस्ट है। देखो यहाँ पे ये जो सिस्टम है रेजोनेंस इसमें भी हो रहा है। अब इसमें अपन कहें तो पाई का सीओ से रेजोनेंस है, पाई का सीओ से रेजोनेंस है, रेजोनेंस में जो एनर्जी रिलीज होगी वो रेजोनेंस एनर्जी। बिल्कुल ऐसा यहाँ भी टू पाई और कार्बोनिल, टू पाई और कार्बोनिल, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। ये कौन सा कॉन्जुगेशन है, ये है बेटा क्रॉस कॉन्जुगेशन।
जबकि यहाँ कौन सा कॉन्जुगेशन है, लीनियर। तो दोनों में से ज्यादा बेटर रेजोनेंस कहाँ होगा, यहाँ पे होगा लीनियर वाले में। और यहाँ तो बेटा रेजोनेंस था ही नहीं, तो रेजोनेंस नहीं है तो रेजोनेंस एनर्जी लीस्ट किस में आएगी, थर्ड में आएगी। तो मिनिमम रेजोनेंस एनर्जी थर्ड में, एक ऑप्शन ये दे रखा है, एक ऑप्शन ये दे रखा है। इतना अगर आपने देख लिया तो आंसर कंफर्म हो गया, फर्स्ट और सेकंड में से आएगा। अब रही बात वन और टू में से, तो बेटर किस में आएगी, टू में, क्योंकि जहां रेजोनेंस ज्यादा बेटर होगा वहां अपन कहें तो स्टेबिलिटी इंप्रूव होगी, और स्टेबिलिटी इंप्रूव होगी तो वहां पे क्या है, एनर्जी भी हायर रहेगी। तो टू वन थ्री, तो टू वन थ्री में अपन कहें तो अपने को आंसर देना चाहिए कौन सा, सेकेंड आंसर। तो फाइनल आंसर रहेगा इसका सेकेंड। नेक्स्ट देखें इसके बाद, Which of the following is the correct order of bond energy for the indicated CC bond? दर्शाए गए सीसी बंधों में बंध ऊर्जा का सही क्रम क्या है? देखो एक तो ये दर्शा रखा है, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, इनकी बॉन्ड एनर्जी बतानी है। अब बॉन्ड एनर्जी में भी अपन कहें तो इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी अपने को देखनी, बॉन्ड ब्रेक करोगे इंटरमीडिएट फेज आएगी, इंटरमीडिएट अगर स्टेबल है तो बॉन्ड एनर्जी क्या रहेगी, कम रहेगी। तो यहाँ पे अपन कह सकते हैं bond energy stability of intermediate जो है उसके इनवर्स है। इंटरमीडिएट देखेंगे अपन, देखो जैसे मैं फर्स्ट मॉलिक्यूल की बात करूं, ये जो बॉन्ड है इस बॉन्ड को अगर मैं ओपन कर देता हूं लेफ्ट में तो सिस्टम के लिए फेवरेबल होगा। क्यों फेवरेबल होगा? क्योंकि ऐसा करने पे आपका ये जो सिस्टम है, जो लेफ्ट वाली रिंग है वो एरोमेटिक हो जाएगी, साइक्लिक रिंग में सिक्स पाई का कॉन्जुगेशन आ जाएगा। और जो राइट वाली रिंग है उसके लिए भी फेवरेबल है क्योंकि उसमें टू पाई का कॉन्जुगेशन आने से वो भी एरोमेटिक हो जाएगा। बहुत साइड वाली रिंग एरोमेटिक हो रही है, लेकिन इसका अपोजिट नहीं करना है। अगर आप ऐसा अपोजिट करेंगे तो दोनों के लिए ही क्या होगा, अच्छा नहीं रहेगा। वजह क्योंकि इधर वाला भी एंटी एरोमेटिक, वो भी एंटी एरोमेटिक हो जाएगा। यहां जाएंगे अपन तो यहां आप बॉन्ड को ओपन करते हो कहाँ, लेफ्ट साइड में, तो दोनों के लिए बेनिफिशियल है। यहाँ नेगेटिव आना इसे एरोमेटिक कर देगा, इसे पॉजिटिव आना ट्रोपोलियम बना देगा, एरोमेटिक करेगा, तो दोनों में ये तो कॉमन बात थी। अगर अपन लास्ट वाले मॉलिक्यूल में देखें, आप बॉन्ड को ओपन कर दें यहाँ, तो यहाँ ओपन करने पे लेफ्ट वाली रिंग तो एरोमेटिक हो रही है, लेकिन राइट वाली एंटी एरोमेटिक हो रही है। और अगर आप बॉन्ड को यहाँ ओपन कर दें तो यहाँ वाला तो एरोमेटिक हो रहा है, लेकिन यहाँ वाला क्या हो रहा है, एंटी एरोमेटिक। तो ओवरऑल बॉन्ड की लेफ्ट या राइट दोनों टाइप की जो ओपनिंग है, बॉन्ड की जो ब्रेकिंग है, वो फेवर नहीं कर रही है, फेवर नहीं कर रही है। स्टेबिलिटी अगर अपन कहें तो डिक्रीज हो रही है, तो बॉन्ड एनर्जी क्या हो रही है, इंक्रीज। तो हाईएस्ट बॉन्ड एनर्जी आएगी बेटा जेड की। जेड के लिए हाईएस्ट आएगी तो या तो ये ऑप्शन बैठेगा या ये वाला, तो ये तो छोड़ दीजिए, नन ऑफ दीज पे भी बात करते हैं। तो जेड जेड आया। अब बात रही एक्स और वाई, वैसे देखने में दोनों में सेम है, दोनों के अंदर आप बॉन्ड ओपनिंग ऐसी कर सकते हैं कि एरोमेटिक सिस्टम बने, बट यहाँ भी देखिए भाई, यहाँ सिक्स पाई का कॉन्जुगेशन, टू पाई का कॉन्जुगेशन, और यहाँ सिक्स पाई का और यहाँ पे अपन कहें तो सिक्स पाई का, तो more resonance, more resonance energy. तो यहाँ पे अपन कहें तो रेजोनेंस, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो होंगी उनका नंबर इंक्रीज होगा, रेजोनेंस एनर्जी भी इंक्रीज होगी, स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी। तो यहाँ पे वाई ज्यादा बेटर है, तो जहाँ इंटरमीडिएट ज्यादा बेटर है उसकी एनर्जी सबसे कम, तो वाई को मिनिमम पे रखना है। तो जेड तो आ ही गया था, वाई को मिनिमम पे रखना है, वाई को मिनिमम पे नहीं रखा तो ये भी छोड़ दीजिए, ये भी छोड़ दीजिए। आंसर आपके पास कौन सा आ गया, थर्ड आ गया। फाइनल आंसर इसका थर्ड रहेगा। नेक्स्ट आ जाओ बेटा, इसके बाद correct order for basic strength. आपको बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर बताना है। इंडिकेटेड नाइट्रोजन देख लो, बेसिक में अपन अमाइन अमाइड इनको लेते हैं तो ये तो एक्स नाइट्रोजन है, एक जेड नाइट्रोजन है और एक वाई नाइट्रोजन है। तो आप यहाँ देखिए बेटा, जो वाई है, वाई का जो लोन पेयर है वो रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं हो सकता क्योंकि ब्रिज हेड रूल लग रहा है, ब्रिज हेड के नाइट्रोजन का लोन पेयर है तो रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं होगा। यहाँ वाला नाइट्रोजन का लोन पेयर सीओ से रेजोनेंस करेगा और यहाँ का लोन पेयर बोथ साइड में, यहाँ भी और लेफ्ट साइड में भी, दोनों साइड रेजोनेंस करेगा। तो सबसे बिजी लोन पेयर ये है, सबसे मिनिमम बेसिक लोकेशन, फिर उससे बेटर ये है, और दोनों से बेटर कौन आएगा, वाई, क्योंकि वहां का जो लोन पेयर है वो क्या है, लोकलाइज्ड है, ये दोनों डीलोकलाइज्ड हैं, तो वाई Best होना चाहिए, इसलिए फर्स्ट आंसर तो नहीं होगा, वाई Best होना चाहिए, इसलिए ये आंसर जा सकता है, ये जा सकता है, ये वाला भी नहीं जाएगा। तो अपने को सेकंड और थर्ड में से आंसर देना है। तो वाई आने के बाद जेड और एक्स में से अपने को जेड लेना चाहिए, तो जेड यहाँ था, यहाँ जेड नहीं था, इसलिए आपका आंसर कंफर्म रहा कौन सा, सेकंड आंसर होगा इसका। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has maximum dipole moment, किसका द्विध्रुव आघूर्ण अधिकतम है। अब द्विध्रुव आघूर्ण कहें, डायपोल मोमेंट कहें, तो म्यू होता है क्यू डॉट आर। भाई अगर कहीं सिस्टम में पोलैरिटी है कोवेलेंट मॉलिक्यूल में, तो पोलर बॉन्ड के अंदर अपन कहें तो जो उसका पॉजिटिव या नेगेटिव पोल है उसका एक वैल्यू लेना और उन दोनों के बीच की distance, in between pole distance अगर अपन लेते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो आपके पास डायपोल मोमेंट आता है। तो ओवरऑल इसके लिए सिस्टम में पोलैरिटी होनी चाहिए। तो अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन में देखता हूं तो बॉन्ड की ये वाली जो ओपनिंग है इसके लिए फेवरेबल है। क्यों? ऐसा करने पे जो ये रिंग है थ्री मेंबर्ड, ये एरोमेटिक में कन्वर्ट हो रही है, तो यहाँ पे ये पोलर फॉर्म में रहना चाहिए। अगर आप सेकंड में जाते हैं तो यहाँ पे जो पॉजिटिव आया बिल्कुल उसके साथ रेजोनेंस है, लेकिन अपन ये नहीं कह सकते कि ज्यादा, अ, अ, फर्स्ट लाइक है, क्योंकि फर्स्ट में तो एरोमेटिसिटी का करेक्टर है, यहाँ ऐसा कुछ नहीं हुआ कि पोलैरिटी से अपन कहें तो एरोमेटिसिटी आ रही है। और अगर आप थर्ड में जाते हैं तो इसके लिए अपन कहें तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं, वजह क्योंकि जो प्लस आया उसने इस रिंग को किस में कन्वर्ट कर दिया, एंटी एरोमेटिक में, तो एंटी एरोमेटिक में कन्वर्ट कर दिया तो ये तो पोलैरिटी बिल्कुल भी लाइक नहीं करेगा। तो पोलर होने के लिए अगर तीनों का मैं बॉन्ड ओपन करके देखता हूं, जो पोलर बॉन्ड है कार्बन ऑक्सीजन में ही इनका गैप है, उस बॉन्ड की ओपनिंग से मालूम चलता है कि ये वाली जो बॉन्ड ओपनिंग है सबसे ज्यादा फेवर कर रही है।
तो सबसे ज्यादा फेवर कर रही है तो पोलर फॉर्म में रहना चाहता है, तो एक किसी एक पोल का चार्ज वैल्यू और in between plus and minus pole जो डिस्टेंस है उसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, म्यू आएगा। तो कंफर्म है हाईएस्ट वैल्यू किसके लिए आएगा, जो पोलर रहना चाहता है तो फर्स्ट के लिए आएगा। ऑल हैव इक्वल, ये भी गलत है, तो फर्स्ट आंसर इसके लिए रहेगा। पोलैरिटी अगर आपको बतानी है तो। नेक्स्ट देखें इसके बाद क्वेश्चन नंबर 11, स्ट्रॉन्गेस्ट बेसिस। आपके पास फोर ऑप्शन है, स्ट्रॉन्ग बेस देखना है। पहले नंबर पे जो मॉलिक्यूल आपको गिवन है ऑर्गेनिक का एक अच्छा बेस होता है जिसको अपन गुएनिडीन कहते हैं। नाइट्रोजन का ये लोन पेयर, नाइट्रोजन का ये लोन पेयर, नाइट्रोजन का यहाँ पे लोन पेयर। देखने में ऐसा लगता है कि यहाँ पे बेसिक साइड थ्री है, बट ऐसा होता नहीं है। ये वाला लोन पेयर यहाँ मूव करके डेंसिटी एनएच की इंक्रीज करता है, ये वाला लोन पेयर भी रेजोनेंस में डेंसिटी इसकी इंप्रूव करता है। अगर ऐसा है तो इसके लिए डोनर लोकेशन होती है ये वाली। ये था गुएनिडीन एक अच्छा बेस है। पैरेलल में देखिए आपने उसे बेसिक बिहेवियर शो करवा दिया, उस एनएच का प्रोटोनेशन कर दिया, ये उसकी प्रोटोनेशन फॉर्म है। तो अगर अपन यहाँ पे कहें तो जो बेस मेन फॉर्म थी गुएनिडीन की वो वही थी जहां पे अपन कहें तो प्रोटोनेशन साइट अपन ने निकाली थी एनएच। अब ये शो करने लगता है इक्वल कॉन्ट्रीब्यूटिंग रेजोनेंस। ये वाला प्लस आप यहाँ ले जा सकते हैं, यहाँ ले जा सकते हैं, तभी तो अच्छा बेस है, क्योंकि बोले तो उसका प्रोटॉन लेने के बाद रिमेनिंग जो पार्ट है उसका जो कॉन्जुगेट है वो इक्वल कॉन्ट्रीब्यूटिंग रेजोनेंस का पार्ट हो जाता है, इसीलिए अपन उसको अच्छा बेस कहते हैं। यूरिया में कहें तो डिफरेंस इतना ही है, ये यूरिया मॉलिक्यूल है, एनएच की जगह क्या दिया हुआ वो दिया हुआ है, तो बेटर क्या, ज्यादा बेटर क्या होगा, एन होगा। और नेक्स्ट अगर अपन फोर में जाए तो फोर वाले में जाओगे तो यहाँ पे क्या है, ये तो एक कार्बो कैटायन दे रखा है जिसमें सभी लोन पेयर इसको स्टेबल करने में बिजी होंगे, तो अगर वो इसके साथ रेजोनेंस में बिजी होंगे तो उसमें अच्छा बेस नहीं हो सकता। तो इन सब में से अच्छा कौन सा है, फर्स्ट होगा गुएनिडीन होगा। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, which of the following reaction is not <coughs> feasible, कौन सी अभिक्रिया संभव नहीं है। तो रिएक्शन में अपन कहें तो सब में रिएक्शन आपको दी है बेटा सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट की रिएक्शन का कंसेप्ट क्या है, या ये जो रिएक्शन फोर दे रखी है उनका कंसेप्ट क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को जनरेट करता है। कार्बोक्सिलिक एसिड ने सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्शन करके H2CO3 बनाया जो वाटर और CO2 में कन्वर्ट हो गया, बिल्कुल पॉसिबल है। अपन कहें तो कार्बोक्सिलिक से H2CO3 का फॉर्मेशन हो सकता है। सल्फोनिक में अपन कहें तो ये H और ये HCO3, ये दोनों H2CO3 बनाएंगे जो वाटर और CO2 में कन्वर्ट होगा। सल्फोनिक में भी ऐसा ही, क्योंकि ओवरऑल जो ऑर्डर आता है उसमें कार्बोक्सिलिक Best है, फिर नंबर टू पे कार्बोक्सिलिक है, फिर उसके बाद H2CO3 है, फिर उसके बाद फिनॉल आता है, फिर उसके बाद वाटर एल्कोहल, ये सब आते हैं ओवरऑल ऑर्डर में। तो स्ट्रॉन्ग एसिड से वीक एसिड H2CO3 form हुआ, स्ट्रॉन्ग से वीक एसिड CO3 form हुआ, बट फिनॉल वीक है एज कंपेयर H2CO3, यही आपका आंसर है। Which of the following reaction is not feasible, कौन से वाली पॉसिबल नहीं है, पहली पॉसिबल है, दूसरी पॉसिबल है, अगर उसने कहा नॉट फिजिबल तो अपने को आंसर लेना था कौन सा, थर्ड। अब बात आती है लास्ट वाले में, यहां क्या हुआ, यहां बेटा ये भी कार्बोक्सिलिक, ये भी कार्बोक्सिलिक का सॉल्ट, तो इस कार्बोक्सिलिक ने इस कार्बोक्सिलिक के सॉल्ट को बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट कर दिया, तो बिल्कुल दोनों में डिफरेंस है। इस कार्बोक्सिलिक के पैरा पे जो नाइट्रो लगा है इसको स्ट्रॉन्ग एसिड में कन्वर्ट कर रहा है, तो स्ट्रॉन्ग एसिड ने वीक एसिड बेंजोइक को उसके सॉल्ट से रिप्लेस किया है, तो ये भी पॉसिबल है, फिजिबल है। तो अपना आंसर कौन सा रहेगा, थर्ड ही रहेगा। तो कंसेप्ट क्या था, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को जनरेट करेगा, जो यहां पे अप्लाई नहीं हो पा रहा था। फिनॉल अगर अपन कहें तो H2CO3 के कंपैरिजन में कैसा होता है, वीक होता है। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद the correct order of stability of carbanion, carbanion की स्टेबिलिटी का करेक्ट ऑर्डर बताना है। तो बेटा ये जो नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, इस नेगेटिव में कहीं कोई रेजोनेंस नहीं है। ये नेगेटिव अपन कहें तो पाई से पाई से NO2 से कनेक्टेड है रेजोनेंस में, हालांकि ये नेगेटिव भी पाई से कनेक्टेड है, बट इस कनेक्शन को हम कहते हैं कौन सा कनेक्शन, क्रॉस। जबकि ये जो कनेक्शन है वो कौन सा है, लीनियर। कॉन्जुगेशन Best माना जाता है लीनियर, तो स्टेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा Best है सेकंड, क्योंकि वो अगर यहां से रेजोनेंस स्टार्ट करेगा तो नेक्स्ट बॉन्ड, नेक्स्ट बॉन्ड और फिर आगे नाइट्रो के अंदर भी अगर अपन इन्वॉल्व करेंगे तो यूं रेजोनेंस इन्वॉल्व होगा। ये नेगेटिव अगर रेजोनेंस करता है यहाँ पे तो नाइट्रो के साथ उसका कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं आता है, तो ऐसा नहीं है। इस वजह से अपन सेकंड और फर्स्ट में से ज्यादा बेटर लेते हैं किसे, सेकंड को। थर्ड तो लास्ट में लेना ही है, थर्ड लास्ट में लेना है, थर्ड लास्ट में लेना है। इतना भी अगर आपको मालूम है तो इसका मतलब आप ये कंफर्म कर लेंगे कि आपका आंसर थर्ड नहीं है, आपका आंसर सेकंड भी नहीं, क्योंकि थर्ड, थर्ड आपको डायरेक्ट दिखाई दे रहा है, सिर्फ उसमें नाइट्रो का कौन सा इफेक्ट लग रहा है, इंडक्टिव इफेक्ट, रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन नहीं है उसके पास। तो अब आपके पास वन और फोर में से रहा, तो आपको बता दिया मैंने टू ज्यादा बेटर है, इसलिए अपने को ये नहीं लेना। तो आपके पास आंसर क्या रहेगा, फोर्थ आंसर रहेगा टू वन थ्री। नेक्स्ट देखिए बेटा, इसके बाद correct order of stability of free radical, मुक्त मूलकों के स्थायित्व का क्रम बताना है। पहला जो मूलक आपको दिया है फ्री रेडिकल दिया है, इसके पास अल्फा एच का नंबर कितना है, फोर। हाइपर कॉन्जुगेशन की स्टेबिलिटी, इंडक्टिव इफेक्ट की स्टेबिलिटी। नेक्स्ट वाले में जाओगे तो वो आपका जो टू डिग्री फ्री रेडिकल था वो किसमें कन्वर्ट हो गया, थ्री डिग्री में। थ्री डिग्री में कन्वर्ट होने पर उसके पास अल्फा एच का नंबर बढ़ा, फोर तो उसके पास भी है, थ्री यहां से भी है, तो ओवरऑल क्या हो गए सेवन। तो फर्स्ट वाले से सेकंड बेटर है।
थर्ड फोर्थ दोनों से ही अच्छे हैं, क्यों? क्योंकि थर्ड में भी बेटा रेजोनेंस है और फोर्थ में भी रेजोनेंस, लेकिन थर्ड फोर्थ में से फोर्थ ज्यादा अच्छा है क्योंकि वो थ्री डिग्री भी है, इसलिए उसके पास हाइपर कॉन्जुगेशन को कितने अल्फा एच हैं, फोर, जबकि यहाँ पे हाइपर कॉन्जुगेशन को वन एच, तो इसलिए यहाँ पे फोर सबसे अच्छा है, फिर थ्री आना है, फिर टू आना है, फिर वन आना है, फोर थ्री टू वन ऐसा ऑप्शन देखो तो ये पहला ऑप्शन तो नहीं बैठ रहा, फोर स्टेबिलिटी में नहीं है। सेकंड अपन कहें फोर थ्री टू वन, बिल्कुल सेकंड ऑप्शन के अंदर बिल्कुल परफेक्ट दिया हुआ है। और यहाँ पे अपन कहें तो फोर लास्ट में दे दिया तो नहीं आएगा, यहाँ भी फोर लास्ट में दे दिया तो नहीं आएगा। तो आप अगर डायरेक्ट वैसे भी देखते कि यहाँ पे रेजोनेंस नहीं है, रेजोनेंस नहीं है, इन दोनों में रेजोनेंस है और इन दोनों के रेजोनेंस में अपन कहें तो इसका हाइपर कॉन्जुगेशन अच्छा है, फोर को Best लेना है, ये भी अगर आपकी थीम थी तो ये फोर को Best नहीं दे रहा, ये फोर को Best नहीं दे रहा, यहाँ पे भी अपन कहें तो फोर Best में नहीं आ रहा है, सिर्फ सिर्फ यही एक ऑप्शन में था, तो आप ऑप्शन की हेल्प लेते तो क्वेश्चन और भी इजी हो जाता। ये है। चलिए नेक्स्ट देखें इसके बाद, which of the following is most stable species, कौन सी सर्वाधिक स्थायी स्पीसी? देखो बेटा आपके पास एक फेनॉक्साइड आयन है, एक कार्बोक्सिलेट आयन है, एक बेंजिल कार्बन आयन है और एक पैरामिथाइल सबस्टिट्यूटेड बेंजिल कार्बन आयन। तो अगर इन सारों में से कंपैरिजन की बात करें तो मोस्ट स्टेबल की बात कर रहा है, तो देखो ये नेगेटिव बेंजीन रिंग से रेजोनेंस कर रहा है, ये नेगेटिव बेंजीन रिंग से रेजोनेंस कर रहा है, बिल्कुल वैसा रेजोनेंस इसका भी। तो इन तीनों में तो एक कॉमन कैरेक्टर है, बेंजीन रिंग है, एक नेगेटिव का रेजोनेंस है, और अगर कार्बन पे नेगेटिव है और ओ पे नेगेटिव है तो नो डाउट ओ का नेगेटिव ज्यादा बेटर होगा। तो ये तो बेटा वैसे ही अपने को छोड़ना चाहिए, बात सिर्फ इन दोनों के कंपैरिजन की थी। इन दोनों के कंपैरिजन में क्या है, जब आप फेनॉक्साइड का रेजोनेंस करवाएंगे तो उसकी एक बड़ी डीमेरिट होगी कि नेगेटिव जब रेजोनेंस में बिजी होगा तो वहां पे बेंजीन रिंग पे नेगेटिव चार्ज लाएगा। ये इसका अपन कहें तो एक पुअर कैरेक्टर होता है जो फेनॉक्साइड की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को अनस्टेबल करता है, जबकि यहाँ जो नेगेटिव रेजोनेंस करता है वो ओ का ओ पे ही मूव करता है, सेम एटम पे चार्ज मूव करना, equal contributing resonating structure, resonating structure का नंबर टू होता है बट इक्वल कंट्रीब्यूटिंग होती है। यही रीजन होता है कार्बोक्सिलिक एसिड का एसिडिक बिहेवियर फिनॉल के एसिडिक बिहेवियर से बेटर होता है क्योंकि कार्बोक्सिलेट बेटर होगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखोगे तो आंसर कौन सा रहेगा, सेकंड। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, arrange the following carbocation in order of stability. Cation given है, इंटरमीडिएट की बात चल रही है, स्टेबिलिटी ऑर्डर लगाना है आपको। तो बेटा यहाँ जो कैटायन है उसको स्टेबल करने के लिए आप रेजोनेंस, हाइपर कॉन्जुगेशन और इंडक्टिव की बात कर सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि इन सारों में रेजोनेंस वाली कोई बात है, क्योंकि रेजोनेंस के लिए कहीं कोई कॉन्जुगेशन नहीं है, तो आप बात कर सकते हो हाइपर कॉन्जुगेशन की। तो अगर आप इस कार्बोकैटायन को देख रहे हैं तो इसके लिए one two three four five six, सिक्स एच तो ये है बेटा, और सेवन नंबर एच ये वाला है। सेवन एच है जो इसे हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबल करेंगे। अगर आप इस पे जाते हैं तो यहाँ पे बेटा वन टू थ्री फोर और एक यहाँ से फाइव, तो अल्फा एच का नंबर जो सेवन था वो कितना हो गया, फाइव हो गया। तो कंफर्म वन और टू में से तो वन अच्छा है। आगे आइए, ये जो कार्बोकेटायन है ओनली वन डिग्री है और वन डिग्री के पास एच कितना है, वन है, तो ये तो अपन कहें तो तीनों में लीस्ट स्टेबल हो गया। यहाँ जाओगे तो ये टू डिग्री है, टू डिग्री के पास आप देखोगे तो एच कितने हैं, थ्री है, तो अल्फा एच का नंबर अगर थ्री है तो ओवरऑल फर्स्ट सेकंड से फिर भी ये कंपटीशन नहीं कर सकता। तो सबसे बेटर मैक्सिमम अल्फा एच वाला कौन सा आया, फर्स्ट। फर्स्ट की स्टेबिलिटी हायर है, फर्स्ट वाला ऑप्शन ये है, ये अपना ऑप्शन नहीं हो सकता। फर्स्ट वाला ये है, ये अपना ऑप्शन नहीं हो सकता। अगर मैं टॉप वाले को भी देखूं तो फर्स्ट के बाद मुझे लेना था किसी सेकंड को, क्योंकि अल्फा एच फाइव उसके पास है, तो फर्स्ट के बाद सेकंड पे जाना है, फर्स्ट के बाद सेकंड पे जाना है, ये दोनों में कॉमन चल रहा है अभी। फिर इन थर्ड और फोर्थ में से मुझे फोर्थ में जाना है क्योंकि अल्फा एच का नंबर थ्री है, तो फोर्थ में जाना है, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन छोड़ दो। फाइनल आंसर कौन सा हुआ, सेकंड हुआ। ऑप्शन साथ साथ हेल्प लीजिए, कई बार क्वेश्चन काफी इजी होता है, ऑप्शन से टाइम अपना बच जाता है। Glycerine boils at 290 degree centigrade with slight decomposition. Impure glycerine can be purified by. Glycerine 290 degree centigrade ताप पर थोड़ा अपघटन के साथ उबलता है, अशुद्ध ग्लिसरीन को शुद्ध किया जाता है। ग्लिसरीन के प्यूरिफिकेशन का कौन सा मेथड काम में लेंगे, तो बेटा यहाँ पे इसने एक हिंट दे दिया, ग्लिसरीन का जो है वो डिकम्पोजिशन हो जाता है। ग्लिसरीन अपने बॉइलिंग पॉइंट से पहले ही डिकम्पोज होने लगता है, स्लाइट डिकम्पोजिशन चलता है, अपघटन चलता है। तो ऐसी वाली अगर प्रॉब्लम होती है तो उसको अपन क्या करते हैं, बॉइलिंग पॉइंट से लो टेम्परेचर पे ही उसको क्या करना चाहते हैं, बॉईल करना चाहते। तो इसके लिए अपने को कौन सा डिस्टिलेशन लेना चाहिए, steam distillation, simple distillation, vacuum distillation. Simple तो नहीं चलेगा, और एक्सट्रैक्शन विद ए सॉल्वेंट नहीं, ये वाला मेथड भी काम नहीं आएगा, डिस्टिलेशन मेथड होगा। सिंपल स्टीम और वैक्यूम में से अपन कहें तो वैक्यूम डिस्टिलेशन इस पर्पज के लिए Best रहता है, वैक्यूम डिस्टिलेशन या डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस प्रेशर। तो निम्न दाब पर अपन कहें तो जो आसवन है, निर्वात आसवन जिसे कहते हैं, ये मेथड इसके लिए काम आएगा। और सिंपल डिस्टिलेशन के लिए आप जानते ही हैं कि बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस मेजर होना चाहिए, और स्टीम डिस्टिलेशन में अपन कहें तो जो मटेरियल है वो स्टीम से क्या होना चाहिए, वेपराइज होना चाहिए। तो यहाँ तो इसका बॉइलिंग पॉइंट जो है 290 डिग्री बता रहा है, तो स्टीम डिस्टिलेशन तो चलेगा नहीं। और यहाँ पे मटेरियल और उन दोनों के बॉइलिंग पॉइंट के अंदर डिफरेंस की बात भी नहीं है, तो सिंपल भी नहीं, तो इसके लिए वैक्यूम डिस्टिलेशन ज्यादा बेहतर ऑप्शन है। हाँ जी बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, the most suitable method for separation of one ratio one mixture of ortho and paranitrophenol is. Ortho paranitrophenol के एक अनुपात एक मिश्रण को पृथक करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन से वाली है? देखो बेटा, ये आपके पास है ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, ये आपके पास है पैरानाइट्रोफिनॉल। दोनों का वन रेशो वन मिक्सचर है, उनमें से आप इनको सेपरेट करना चाहते हैं तो आपको मालूम है यहाँ पे क्या होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने से सिस्टम का बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, और इतना डिक्रीज हो जाता है कि उसको स्टीम से वोलेटाइल किया जा सकता है। तो इसके लिए जो मेथड होता है इसको आप स्टीम से वेपर में कन्वर्ट कर सकते हैं, स्टीम डिस्टिलेशन मेथड इसके लिए एक सूटेबल मेथड होता है। हालांकि दो कंडीशन होती हैं, जो मटेरियल है वो स्टीम से वोलेटाइल भी होना चाहिए और साथ में अपन कहें तो वाटर में इनसॉल्युबल भी होना चाहिए। हालांकि दूसरी कंडीशन की बात यहाँ नहीं है, इस पे पहले क्वेश्चन आपने एक स्टीम डिस्टिलेशन का कर लिया है। तो distillation process, crystallization process, sublimation, chromatography, तो यहाँ पे परफेक्ट आंसर है डिस्टिलेशन, क्योंकि उसने डिफाइन करके डिस्टिलेशन के टाइप नहीं दिए। तो डिस्टिलेशन के अंदर भी हालांकि जो डिस्टिलेशन काम आता है वो स्टीम डिस्टिलेशन, पर यहाँ पे अपने को मालूम है रिमेनिंग मेथड काम नहीं आएंगे तो आपके पास डिस्टिलेशन है, आसवन है, तो आसवन की वेराइटी कौन सी है वो यहाँ पे नहीं थी, तो अपने को आसवन ही देना था। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद correct order of heat of hydrogenation of the below compound. तो हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन का ऑर्डर लगाना है। हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन स्टेबिलिटी के इनवर्स प्रोपोर्शनल रहेगा, या अपन एक रिलेशन ये बताते हैं more pi more heat of hydrogenation. ये दो रिलेशन में से अपने को अपना क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो अगर बात अगर पाई बॉन्ड की करूं तो पाई बॉन्ड का नंबर सब में इक्वल है, तो ये आपका सेकंड वाला रिलेशन तो यहाँ काम नहीं आ रहा। स्टेबिलिटी का इनवर्स करना है, हालांकि इसमें भी एक कंडीशन होती है, उन्हीं आइसोमर पे ये कंडीशन एप्लीकेबल होती है जहां प्रोडक्ट सिमिलर हो, आफ्टर हाइड्रोजिनेशन प्रोडक्ट सिमिलर आना चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पे देखता हूं तो सिक्स कार्बन की इन है, ये भी सिक्स की इन है, ये भी सिक्स की है, ये भी सिक्स की है। अगर मैं इनका पाई बॉन्ड निकालूं तो सब में नॉर्मल हेक्सेन आना है। बिल्कुल ये रिलेशन एप्लीकेबल है, आप स्टेबिलिटी का अपोजिट कर सकते हैं। तो भाई स्टेबिलिटी कैसे लगाएं एल्किन की, अल्फा एच देख लो आप उसके, तो यहाँ पे कहें तो टू और टू फोर अल्फा एच, यहां जाओगे तो टू और टू फोर अल्फा एच, तो इसका मतलब four alpha H four alpha H equal alpha H आगे। अब स्टेबिलिटी का क्या कंसेप्ट है, सिस और ट्रांस में से ये सिस इन है, ये ट्रांस इन है, तो बेटर कौन सी होती है, ट्रांस। अब आ जाओ यहां, तो इसमें बेटा वन टू थ्री और टू फाइव, अल्फा एच का नंबर क्या हो गया फाइव, तो वन और टू से बेटर है थर्ड वाला क्योंकि अल्फा एच का नंबर बड़ा है। एज यूजुअल यहां देखोगे तो थ्री और टू फाइव, ये भी अपन कहें तो वन और टू से बेटर है। लेकिन अगर दोनों में कंपैरिजन किया जाए, अल्फा एच अल्फा एच दोनों के इक्वल हैं, first second like third fourth में इक्वल हैं, लेकिन थर्ड फोर्थ में से बेटर होगा कौन, थर्ड। वजह क्योंकि वो ट्रांस फॉर्म है और ये वाली कौन सी फॉर्म है, सिस। तो ओवरऑल अनस्टेबल इनमें से कौन आया, वन और टू में से वन आया। तो जो अनस्टेबल है उसके लिए, क्योंकि स्टेबिलिटी का अपोजिट जाना है अपने को, स्टेबिलिटी मिनिमम है तो एच ओ एच क्या होगी, हाईएस्ट होगी, तो वन की हाईएस्ट होगी, वन की हाईएस्ट यहाँ भी दिए, यहाँ भी दिए, बाकी छोड़ दीजिए, बाकी आपके आंसर नहीं। और इसकी हाईएस्ट है तो एक काम और कर लेता हूँ, मिनिमम देख लेता हूँ, क्योंकि वन टू के बाद थ्री फोर में से Best कौन सा है, थ्री, क्योंकि ट्रांसफॉर्म है, तो थ्री की क्या आएगी, मिनिमम, क्योंकि जो हाईएस्ट स्टेबल है, स्टेबिलिटी हाई, तो एच ओ एच क्या होगी, मिनिमम, तो इसलिए अपने को क्या लेना है, थर्ड को लास्ट में, तो यहाँ पे थर्ड लास्ट में नहीं है, यहाँ थर्ड लास्ट में है, ये लो क्वेश्चन हो गया भाई, ये आपका आंसर था। अगर आप ऐसे ऑप्शन की हेल्प लेते तो यूं चलेगा, बाकी वन के बाद उसने टू क्यों ले लेना ही था, क्योंकि अल्फा इक्वल थे, इसके बाद तो ये आएगा ही। इन थर्ड और फोर्थ में से पहले किसको लिया, फोर्थ को, क्योंकि सिस है इसलिए लिया। आपका आंसर जो रहेगा कौन सा, सेकंड आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखें इसके बाद, correct order of heat of combustion, दहन की उष्मा का सही क्रम बताना है। भाई कम्बशन, हीट ऑफ कम्बशन के लिए भी दो रिलेशन है बेटा, एक है मोर कार्बन मोर एच ओ सी, या फिर वही स्टेबिलिटी का अपोजिट कर सकते हो एच ओ सी के लिए, स्टेबिलिटी का अपोजिट कर दीजिए, हीट ऑफ कम्बशन आ जाएगा। तो यहां अगर मैं इन दोनों रिलेशन के बेस पे देखूं तो कार्बन का नंबर सिक्स है, कार्बन का नंबर सिक्स है, सिक्स है और सिक्स है, तो इसका मतलब ये पहला रिलेशन काम में नहीं लेना, अपने को स्टेबिलिटी का अपोजिट करना होगा। तो अगर इन सारों को ऑब्जर्व करूं तो स्टेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे Best तो है बेटा थर्ड वाला, क्योंकि फाइव मेंबर्ड रिंग से सिक्स मेंबर्ड बेटर होती है, और फाइव मेंबर्ड से भी बिलो स्टेबल कौन सी होती है, फोर मेंबर्ड। तो यहाँ पे अपन कहें तो थर्ड की स्टेबिलिटी का लेवल हाईएस्ट है, तो H O C heat of combustion जो होगा मिनिमम होगा। थर्ड मिनिमम कहाँ दे रखा है, ये तो बिल्कुल भी आंसर नहीं है, थर्ड को इसने हाईएस्ट दे रखा है। थर्ड मिनिमम यहाँ भी नहीं दिया तो हटा दो, थर्ड थर्ड मिनिमम दिया है तो इसका मतलब आंसर आपका इन दोनों में से आना है। अब थर्ड के बाद अपन कहें तो फर्स्ट वाला थर्ड के बाद आएगा, वजह उसकी क्योंकि अनस्टेबल तो फोर वाला होगा, तो टू और फोर आगे रहे, तो टू और फोर यहाँ है, टू और फोर यहाँ नहीं था, तो यहाँ पे अपन कहें तो फर्स्ट वाले को इसने कहाँ ले लिया, फर्स्ट वाले को नंबर वन पे लिया, तो ये भी नहीं ले सकते आप, कैसे ले सकते हैं, क्योंकि स्टेबिलिटी तो क्या होती है, फोर से बेटर फाइव, फाइव से बेटर सिक्स, ये था। तो सिक्स वाले को मैंने लास्ट सिक्स मेंबर्ड वाली रिंग का जो मॉलिक्यूल था उसको लास्ट में बताया हीट ऑफ कम्बशन, तो इसका मतलब फाइव मेंबर्ड वाला उसके जस्ट बाद आएगा। तो यहाँ पे आपका जो ज्यादा Best आंसर आ रहा है वो कौन सा, ये। अब आप ये कहेंगे कि सर टू और फोर में इसने टू को पहले क्यों लिया, क्योंकि बेटा सिस अनस्टेबल है, ट्रांस सिस अनस्टेबल है, ट्रांस उसके कंपैरिजन में स्टेबल है, तो इस वजह से टू फोर का ये था। तो आपका आंसर जो आएगा वो कौन सा, थर्ड आएगा।
Compare relative stability of following resonating structure. जो आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दी है उनमें आपको स्टेबिलिटी देखनी है। तो यहाँ ये जो, अ, सेम स्पेसी की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसने बताई, तो इसमें फर्स्ट वाली कैसी है, नॉन पोलर, बाकी दोनों पोलर है। तो यहाँ पे एक रूल लगता है, नॉन पोलर है तो पोलर से Best होगा, तो फर्स्ट वाला तो सबसे Best स्टेबल होगा ही। फर्स्ट वाला फर्स्ट ऑप्शन में भी दिया है, सेकंड में नहीं दिया है, थर्ड में फिर दिया है, फोर्थ में नहीं दिया है। इतना भी देख लिया तो दो ऑप्शन रह गए, उन पे काम करते हैं। अब रही दोनों के बाद, दोनों ही पोलर हैं, दोनों में चार्ज है, पर दोनों चार्ज में देखो क्या है, ओ पे नेगेटिव आना और एन पे नेगेटिव आना, कार्बन पे पॉजिटिव, कार्बन पे पॉजिटिव, ये बात तो कॉमन है, लेकिन ओ का नेगेटिव एन के नेगेटिव से ज्यादा बेटर है, हायर ही एन पे नेगेटिव होना। तो वन के बाद मुझे टू लेना था, तो वन के बाद टू यहाँ आ रहा है, यहाँ नहीं आ रहा, तो इसका मतलब आंसर कौन सा कंफर्म हो गया, फर्स्ट हो गया। चलिए बेटा नेक्स्ट देखें इसके बाद, the acidity of the indicated H in each of following, प्रत्येक प्रदर्शित एच की अम्लता बतानी। देखो प्रदर्शित एच ये वाला था, ये वाला था, ये वाला था, और एसिडिक बिहेवियर देखना है तो एच को निकालो और स्टेबिलिटी चेक करो। मैंने इस एच को निकाला, नेगेटिव बनाया, तो उसके पास फेवरेबल फैक्टर क्या था, लेफ्ट और राइट दोनों रिंग में रेजोनेंस मिल रहा है उसे। वो वाली कंडीशन बेटा यहाँ भी है, वो वाली कंडीशन यहाँ भी है, ये कॉमन बात है, इससे आंसर नहीं आएगा। तो फिर अब क्या रहा, अब यहाँ पे अगर मैं कहूँ तो इस नेगेटिव के लिए ये जो पूरा ग्रुप है ये माइनस आई का काफी अच्छा सा ग्रुप है, लेकिन इस नेगेटिव के लिए ये माइनस एम का अच्छा ग्रुप है। अब आप कहेंगे सर इसमें माइनस एम क्यों नहीं, बट अगर आप इस नेगेटिव को यूँ रेजोनेंस कराते हैं तो नाइट्रोजन की बॉन्डिंग फाइव हो जाती है, जो पॉसिबल नहीं है, तो इस रेजोनेंस की कोई परमिशन नहीं है, इंडक्टिव से उसे प्रॉफिट दे सकता है। जबकि पी फॉस्फोरस जो है उसमें तो डी ऑर्बिटल अवेलेबल होने की वजह से वैलेंसी एक्सटेंशन हो सकता है, तो ये बिल्कुल रेजोनेंस में इसे हेल्प करेगा। और यहाँ तो ये इसे डोनेट करेगा, डोनेट करने की वजह से, इंडक्टिव डोनेट करने से अनस्टेबल होगा। तो अगर किसी का कंजुगेट अनस्टेबल है तो एसिड अच्छा कैसे हो सकता है, सबसे वीक एसिड होगा थर्ड वाला, थर्ड वाला वीक एसिड है, इसमें भी, इसमें नहीं है छोड़ दो, इसमें भी, और यहाँ पे नहीं है तो इसे छोड़ दो। आपने सिर्फ इतना भी देखा तो ये रहा। बात रही वन और टू में से, तो अपने को टू बढ़िया बताना चाहिए, तो यहाँ पे वन अच्छा दे रखा है, छोड़ दीजिए, अपने को आंसर लेना चाहिए कौन सा, थर्ड, टू वन थ्री।
चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद, from the compound shown below choose which is anti aromatic. अब एंटी एरोमेटिक बताने के लिए आपके पास हकल का रूल है, साइक्लिक सिस्टम होगा, प्लेनर होगा, रेजोनेंस होगा और फोर एन डीलोकलाइज्ड पाई का होगा। तो अगर मैं फर्स्ट वाले की बात करूं तो ये एरोमेटिक है, एंटी एरोमेटिक नहीं है, क्योंकि इसमें four N plus two delocalised electron का नंबर कितना है, फोर एन प्लस टू, बोले तो एन का वैल्यू अगर मैं यहाँ पे वन लेता हूँ तो आ जाएगा सिक्स पाई। सिक्स पाई इसमें मूव करते हैं, ट्रोपोलियम होता है, ये अपना आंसर नहीं है, एंटी एरोमेटिक नहीं है। आगे वाला जो मॉलिक्यूल दिया हुआ है नेफ्थलीन है, नेफ्थलीन भी अपने आंसर में नहीं आएगा, एरोमेटिक है, क्योंकि यहाँ पे एन का वैल्यू अगर आप टू ले लेते हैं तो टोटल टेन पाई का डीलोकलाइजेशन आप देख रहे हैं। यहाँ पे भी वही सिक्स तो पाई और दो नेगेटिव, टोटल टेन पाई का, तो ये भी आपके आंसर में नहीं आएगा। ये आपका आंसर रहेगा, क्यों? क्योंकि सिस्टम साइक्लिक है, सिस्टम प्लेनर है, प्लेनरिटी है इसमें, रेजोनेंस भी पॉसिबल है, टू और टू फोर पाई का, और फोर पाई वाला एट पाई वाला क्या होता है, एंटी एरोमेटिक। तो डायरेक्ट हकल का रूल अगर आपको ध्यान में है तो उस पर बेस था ही। अगला देखिए इसके बाद, which order is true for resonance energy. Resonance energy के रेस्पेक्ट में रेजोनेंस एनर्जी निकालने का फॉर्मूला है, रेजोनेंस एनर्जी क्या होगी, स्टेबिलिटी के डायरेक्ट प्रोपोर्शनल। सिस्टम स्टेबल ज्यादा है तो रेजोनेंस एनर्जी भी हायर है, सिस्टम की स्टेबिलिटी कम है तो रेजोनेंस एनर्जी भी कम है। तो इसमें से अपने को सिर्फ ये देना है कि रेजोनेंस एनर्जी का प्रॉपर ऑर्डर जो दिया हुआ है, तो फर्स्ट वाला तो मुझे प्रॉपर नहीं लग रहा। अब आप कहेंगे क्या प्रॉब्लम है, फर्स्ट वाले में जो ये फर्स्ट मॉलिक्यूल फ्यूरेन दिया है ये एरोमेटिक है, जबकि सेकंड वाले में तो ये कार्बन सी एच टू है, तो ये एरोमेटिक तो नहीं है, नॉन एरोमेटिक है। तो एरोमेटिक वाले की रेजोनेंस एनर्जी हाई होनी चाहिए, स्टेबल भी ज्यादा है तो रेजोनेंस एनर्जी हाई, लेकिन अपने को वो नहीं दे रहा, ये जो बीच में साइन है ये गलत है, तो अपने को ट्रू वाला बताना है। अब आप जाओ सेकंड में, सेकंड में भी जो आपका फर्स्ट साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन है ये एरोमेटिक है, क्योंकि ये तो नॉन एरोमेटिक है, तो ये भी रॉन्ग साइन दे रखा है बीच में। अगर आप थर्ड वाले में देखते हैं तो ये नाइट्रोबेंजीन भी एरोमेटिक है, लेकिन ये जो मॉलिक्यूल है इसके इस एस पी थ्री कार्बन की वजह से नॉन एरोमेटिक है, तो ये भी साइन गलत दे दिया, तो रेजोनेंस एनर्जी का ये भी ऑर्डर नहीं है। ये वाला बिल्कुल प्रॉपर है, ये आपका आंसर भी है। वजह पायरोल है ये मॉलिक्यूल और पायरोल एरोमेटिक है, जबकि यहाँ पे अपने ये दो एस पी थ्री कार्बन जो दिए हैं इसे ये नॉन एरोमेटिक हो गया, एरोमेटिक है, स्टेबल है, स्टेबल है तो रेजोनेंस एनर्जी भी हाई है, तो फोर्थ आंसर आएगा इसमें।
नेक्स्ट देखें इसके बाद, हाँ जी, among the given pair in which first has lower nucleophilic character. तो न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर बताना है। न्यूक्लियोफिलिसिटी के बेटा कुछ पॉइंट है। न्यूक्लियोफिलिसिटी में क्राउड देखा जाता है, सॉल्वेंट देखा जाता है, नेगेटिवली चार्ज्ड है या न्यूट्रल है, या अपन कहें नियरेस्ट एटम पे लोन पेयर का रिपल्शन है, ये सब फैक्ट है। और लोन पेयर का रेजोनेंस में बिजी है क्या, तो न्यूक्लियोफिलिसिटी डिक्रीज होती है। तो उनके बेस पे अपन देखें, पहला जो पेयर है उसमें से लीस्ट न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर फर्स्ट का नहीं हो सकता क्योंकि वो नेगेटिवली चार्ज्ड है, तो ये अपने आंसर में नहीं आएगा। फिर सेकंड वाले में अपन कहें तो फर्स्ट वाला लिस्ट नहीं हो सकता, वजह उसका क्योंकि ये मिनिमम क्राउड वाला है, ये मैक्सिमम क्राउड वाला है, क्राउडिंग बढ़ना न्यूक्लियोफिलिसिटी को डिक्रीज करता है, तो इसलिए फर्स्ट वाला लिस्ट नहीं है, सेकंड वाला है। थर्ड वाला अपना आंसर बनेगा, वजह उसकी क्योंकि यहाँ पे ये दोनों जो बल्कि ग्रुप हैं क्राउड में होने की वजह से ये नाइट्रोजन अच्छा न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर शो नहीं कर पाएगा as compare this molecule. Dimethyl amine जो है यहाँ पे स्मॉल ग्रुप है, न्यूक्लियोफिलिसिटी अपन कहें सेकंड वाले की Best है, फर्स्ट वाले की लिस्ट है। और यही अपना क्वेश्चन था, given pair in which first has lower nucleophilic character, यही आंसर है। और P S three N S three में अगर अपन कहें तो पी एस थ्री आपको लग रहा होगा बल्कि है, लेकिन अपन कहें वो, ये इसका जो न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर है <coughs> वो Best होता है। रीजन क्योंकि नाइट्रोजन से फास्फोरस की ई एन भी कम है और नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है वो एक हाइब्रिड, हाइब्रिड ऑर्बिटल में होता है, डायरेक्शनल ऑर्बिटल में होता है, जबकि यहाँ पे तो अपन ड्रैगो रूल लगाएं तो पॉसिबल नहीं होता कि उसमें हाइब्रिडाइजेशन ही है, प्योर ऑर्बिटल में लोन पेयर है, ज्यादा अवेलेबल है, ज्यादा अच्छा बेस भी रहता है। तो अगर अपन कहें तो ये अपने आंसर में नहीं आएगा क्योंकि इन्होंने न्यूक्लियोफिलिक कैरेक्टर लिस्ट पूछा है, तो इसलिए थर्ड यहाँ जाएगा। pKa value of the compound decrease. देखो बेटा एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है pKa के इनवर्स होती है। pKa डिक्रीज करने का मतलब क्या है, एसिडिक बिहेवियर इंक्रीज करना। पहले तो ये समझो आप, तो भाई आपके पास ये एसिड है, इसका एसिडिक बिहेवियर बढ़ाने में नाइट्रो OH NH2 या OCH3 ज्यादा अच्छा रोल प्ले कौन कर सकता है, नो डाउट नाइट्रो, क्योंकि बाकी रिमेनिंग जितने भी हैं वो कौन से ग्रुप हैं, प्लस एम है, ये भी दोनों क्या है, प्लस एम है। और एसिड पे अगर आप डोनर ग्रुप ऐड कर देते हो तो एसिडिक बिहेवियर डिक्रीज होता है, तो इसलिए आपको क्या देना है, फर्स्ट नाइट्रो जो होगा वो पी के ए वैल्यू को डिक्रीज करेगा, एसिडिक स्ट्रेंथ इंक्रीज करेगा। Which of the following is strongest acid?
भाई एसिड है चारों देख लो, स्ट्रॉन्गेस्ट बताना है। ये भी बेंजोइक है, ये भी बेंजोइक है, ये भी बेंजोइक है, ये भी बेंजोइक है। चलो ये तो कॉमन बात हुई कि आपके पास सारे एसिड बेंजोइक। बेंजोइक के ऑर्थो पे OH है, पैरा पे OH है, फिर मेटा पे OH है, फिर ये मेटा पे CH3। ऐसे नॉर्मल ऑब्जर्वेशन में तो ऐसा लगता है कि मेटा पे OH आ गया तो माइनस आई होगा, लेकिन अगर ऑर्थो पे या पैरा पे आया है तो इसका मतलब वो क्या होगा, प्लस एम होगा। ये बात बिल्कुल सही है, ऐसा है। लेकिन यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इफेक्ट लग रहा है, वो क्या, जिसको अपन कहते हैं S I R, steric inhibition of resonance. Benzoic acid, benzene sulphonic acid के ऑर्थो लोकेशन पे कोई ग्रुप आए, डोनर आए, विड्रॉवर आए, कोई मैटर नहीं करता है, उससे कार्बोक्सी ग्रुप अपनी रिंग के साथ प्लेनरिटी छोड़ देता है, रोटेट हो जाता है, उसका रेजोनेंस ब्लॉक हो जाता है। उस रेजोनेंस के ब्लॉक होने से उसका जो कॉन्जुगेट है वो स्टेबल होने लगता है। तो इस वजह से इन सारों में से ज्यादा बेटर वो वाला है, एस आई आर लग रहा है, बाकी किसी दूसरे फैक्टर से नहीं, एस आई आर से, ऑर्थो इफेक्ट से अपन कहें तो ये फर्स्ट वाला ज्यादा अच्छा आएगा। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, which of the following group has plus M effect, कौन सा प्लस एम प्रभाव प्रदर्शित करेगा? प्लस एम, तो देखो आपके पास दो टाइप के ग्रुप होते हैं, माइनस एम और प्लस एम। तो यहाँ पे उसने आपसे प्लस एम की बात करी, तो ये वाला प्लस एम नहीं हो सकता क्योंकि डिफर एन की वजह से बॉन्ड जाएंगे ऑक्सीजन पे, सल्फर डेफिशिएंट होके बेंजीन रिंग से इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करेगा, विड्रॉ करने की वजह से माइनस एम बन गया। ऐसे ही अपन कहें एन एच बिल्कुल प्लस एम है क्योंकि नाइट्रोजन पे लोन पेयर है और लोन पेयर वाला जो भी एटम है, जो भी ग्रुप है, वो सिस्टम को डोनेट करता है, प्लस एम होता है, तो यही आपका आंसर भी है। चलो और देख लो सी एच ओ में क्या प्रॉब्लम है। सी एच ओ में बॉन्ड जो है ऑक्सीजन पे ओपन होगा, फिर रिंग के इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे, इसको अपन माइनस एम कहते हैं। सी एच थ्री जो है वो बेटा प्लस हाइपर कॉन्जुगेशन का ग्रुप, उसने आपको स्पेशली प्लस एम कहा है, प्लस एम कहा है तो ये नहीं लेना, अपने को कौन सा लेना है, प्लस एम रेजोनेंस वाला जो ग्रुप लेना है वो थर्ड आएगा। क्लियर। नेक्स्ट चलें इसके बाद, which of the following compound has highest dipole moment. Highest dipole moment पे बात पहले भी डायपोल मोमेंट पोलैरिटी पे अपनी बात हुई थी, वही वाला कंसेप्ट लगेगा। आपके जो तीनों सिस्टम है उसका ये, ये जो मिडल बॉन्ड है इसकी ओपनिंग से आपको ये चेक करना है कि भाई बॉन्ड ओपनिंग कौन सी साइड फेवर करती है। जैसे मैं यहाँ पे कहूँ इस बॉन्ड को मैं ओपन ऊपर की साइड करता हूँ तो नीचे वाले रिंग को एरोमेटिसिटी वाला करेक्टर मिलता है, टू पाई का रेजोनेंस।
इस बॉन्ड को अगर मैं नीचे ओपन करता हूं तो नीचे वाली रिंग एरोमेटिक हो जाती है, और अगर मैं यहाँ पे ये वाला बॉन्ड नीचे की साइड ओपन करता हूं तो डबल बेनिफिट, अभी तक ये बेनिफिट हो रहा था, ये दोनों बॉटम वाली रिंग एरोमेटिक हो रही थी, बट ऊपर वालों में तो सिर्फ चार्ज था, ऐसा कोई स्पेसिफिक फैक्टर नहीं था। बट यहाँ अगर अपन कहते हैं तो इसके अंदर आपने बॉन्ड को यूं ओपन किया तो ऊपर प्लस नीचे माइनस, ऊपर भी एरोमेटिक नीचे भी एरोमेटिक। और यहाँ पे बॉन्ड को आप नीचे ओपन करें या ऊपर ओपन करें, दोनों में से एक रिंग का लॉस होगा, एक एंटी एरोमेटिक होगी। तो यहाँ पे बॉन्ड की जो ओपनिंग है वो सबसे फेवरेबल कहाँ है, थर्ड में। थर्ड में अपन बॉन्ड ओपनिंग ऐसी कर दें, इस बॉन्ड ओपनिंग के बाद अपन कहें तो दोनों दोनों ही क्या होंगे, हाईएस्ट स्टेबल फेज में चले जाएंगे। तो पोल जनरेट हो गए, पोल के बीच एक डिस्टेंस भी है, म्यू होता क्या है, क्यू डॉट आर ही तो होता है। एक आपके पास चार्ज वैल्यू मिल जाए, इन बिटवीन टू चार्ज जो डिस्टेंस मिल जाए, उसका मल्टीप्लाई करने पे ही तो क्या आता है, डायपोल मोमेंट आता है। तो द्विध्रुव आघूर्ण हाईएस्ट किसका हुआ, थर्ड का हुआ। नेक्स्ट इसके बाद कहें अपन arrange the following in increasing order of their acidic strength. जो आपके पास फोर मॉलिक्यूल हैं उनको आपको एसिडिक स्ट्रेंथ के इंक्रीजिंग ऑर्डर में सेट करना है। फर्स्ट मॉलिक्यूल को अगर अपन देखते हैं तो ये जो बीच की मिड लोकेशन है, यहाँ के जो एच हैं वो ज़्यादा फेवरेबल हैं, टोटोमेरिज्म के लिए भी बेहतर होते हैं, क्योंकि अगर ये एच यहाँ से लूज होता है तो नेगेटिव चार्ज को बहुत साइड में रेजोनेंस मिलता है। ये एसिडिक बिहेवियर के लिए एक अच्छा फैक्टर है। अगर आप सेकंड में देखते हैं तो यहाँ पे अगर आप इस कार्बोनिलिक लोकेशन के अल्फा एच के बारे में सोचें तो एक प्रॉब्लम है, ये एच रिमूव करके जो नेगेटिव आएगा उसको उतना अच्छा इंटेंशन नहीं मिलेगा, क्योंकि ये कार्बोनिल पहले से ओ के रेजोनेंस में बिजी है। यहाँ वाले कार्बोनिल में अपने पास ऐसा नहीं था, तो उसके कंपैरिजन में एस्टर के अंदर अपन कहें तो ऐसा पॉसिबिलिटी कम है। और अगर आप थर्ड में जाते हैं तो यहाँ का जो अल्फा एच है, अल्फा एच है वो यहाँ पे टोटोमेराइज होता है, या यहाँ का जो नेगेटिव है वो सीओ के साथ रेजोनेंस करता है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन यहाँ पे सीओ रेजोनेंस टू का है, यहाँ वन का है। ये ओ यहाँ पे उतना इंपैक्ट नहीं डाल रहा जैसे एस्टर में था। एस्टर में तो क्या है, ओ बिल्कुल एडजॉइनिंग लोकेशन पे होने की वजह से कार्बोनिल की विड्रॉविंग टेंडेंसी को लिस्ट कर रहा था, ये ऐसा नहीं कर रहा, ये तो उल्टा इंडक्टिव इफेक्ट लगा करके इन एच के लिए फेवरेबल है। तो मुझे लगता है टू से थ्री ज्यादा ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे, यहाँ पे बेटा ये जो लोकेशन है और यहाँ का ये जो एच है, इसके लूज होने के बाद ये सीओ ये सीओ तो इसे ज्यादा बेटर रेस्पॉन्स करेंगे ही, हालांकि ये दूसरे एक प्रोसेस में बिजी भी रहेगा, लेकिन फिर भी थोड़ा रेजोनेंस उसके साथ भी होता है। तो मुझे लगता है इससे ज्यादा बेटर कंडीशन यहाँ पे आ रही है, क्योंकि इसका भी एक विड्रॉविंग इफेक्ट यहाँ पे लगने लगेगा जो इसमें नहीं था। तो इन सारों में से अगर मैं देखता हूँ तो आपके पास वन और फोर वाली जो कंडीशन बन रही है वो ज्यादा बेटर बन रही है। तो और वन और फोर में से ज्यादा बेटर कौन सा है, फोर।
तो फोर सबसे अच्छा हो तो ये दोनों ऑप्शन में नहीं जा सकते, ये लो एक ही ऑप्शन रहा आपके पास। फोर के बाद कौन सा वन आना है, वो टू और थ्री में से अपन कहें तो टू थ्री में से मैंने बता दिया इस ओ के नियरेस्ट लोकेशन पे आना, अपन कहें तो टू को थ्री से भी क्या कर देगा, लीस्ट एसिडिक कर देगा। तो आपके पास एक ही ऑप्शन बचा फोर्थ, तो इसका आंसर देना है आपको फोर। चलिए अब आपका नया सेगमेंट स्टार्ट होता है। यहाँ तक आपके पास फोर ऑप्शन वाले क्वेश्चन थे जिनमें से वन ऑप्शन आपको करेक्ट बताना था। नेक्स्ट इंटीजर में है, आपको इंटीजर वैल्यू में अपन कहें <coughs> तो बताना है आंसर क्या रहेगा। Number of sigma bond participate in hyper conjugation in following molecule. आपके सामने एक मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल इन कैटेगरी का है, हाइपर कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व सिग्मा बॉन्ड। आपको पता है डबल बॉन्ड के जो अल्फा एच हैं, डबल बॉन्ड के जो अल्फा एच हैं, ये आपको मालूम है हाइपर कॉन्जुगेशन शो करते हैं। तो बेटा यहाँ से हाइपर कॉन्जुगेशन कराओगे तो ये दोनों के दोनों सिग्मा ही इन्वॉल्व होंगे और एक सिग्मा ये भी इन्वॉल्व होगा, क्योंकि आप यहाँ पे करते क्या है, इस बॉन्ड को यहाँ पे शिफ्ट करके यूं से ही तो इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करते हैं, यही तो हाइपर कॉन्जुगेशन है। तो ये सिग्मा इन्वॉल्व हो गया, ऐसे वो भी इन्वॉल्व होंगे। तो सिग्मा का नंबर जो हाइपर कॉन्जुगेशन में इन्वॉल्व है वो कितना आ रहा है, थ्री। तो इसका आंसर रहेगा थ्री। नेक्स्ट देखिए इसके बाद the total number of basic groups in following form of lysine. आपके सामने एक एमिनो एसिड लाइसिन दिया गया है। लाइसिन ये वो कार्बन जिसके ऊपर कार्बोक्सी ग्रुप है, एमिनो ग्रुप है और जो उसकी आर चेन है वही लाइसिन की ये जो फॉर्म आपको दी हुई है इसमें बेसिक ग्रुप बताने हैं। तो देखो बेटा यहाँ पे इस ग्रुप का तो क्या प्रोटोनेशन हो गया, इसलिए ये तो बेसिक रहा नहीं क्योंकि लोन पेयर ही अवेलेबल नहीं है। लेकिन ये वाला जो कार्बोक्सिलेट है और ये जो एन एच टू है, ये दोनों दोनों इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट कर सकते हैं, तो ये और ये दोनों डोनेट कर सकते हैं। तो बेसिक जो ग्रुप है उनका नंबर कितना हो गया, टू हो गया इस फॉर्म के लिए जो फॉर्म आपको दे रखी है। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, among the following find out number of ions और molecules that can show back bonding. Back bonding जहां पे पॉसिबल है वो अपने को बताना है इन फोर में से। तो आप जानते हैं ये वाला लोन पेयर पीछे वाले कार्बन के ऑक्टेट को कंप्लीट करेगा, आप इसको बैक बॉन्डिंग कैटेगरी में भी रख सकते हैं, ऑक्टेट कंप्लीशन वाला रेजोनेंस भी कह सकते हैं। तो ये बैक बॉन्डिंग है क्योंकि जो पीछे वाला एटम है उसके पास एक वैकेंट ऑर्बिटल है, यहाँ पे ये डोनर है, एक वैकेंट ऑर्बिटल कंटेनिंग एटम हो, साथ वाला एटम उसे इलेक्ट्रॉन पे डोनेट करता है, ये बैक बॉन्डिंग कैटेगरी में आएगा, तो बिल्कुल बैक बॉन्डिंग पॉसिबल है। यहाँ पे बैक बॉन्डिंग हो तो सकती थी लेकिन प्लस यहाँ होता या यहाँ होता तो, तो अभी तो पॉसिबल नहीं है, तो ये नहीं लेना क्योंकि दोनों में डिस्टेंस है, डायरेक्ट पॉसिबल नहीं है कि ये लोन पेयर उस प्लस को मिल पाए। यहाँ आओगे बी एफ थ्री, बी एफ थ्री ये वाला मॉलिक्यूल है और वैकेंट ऑर्बिटल बोरोन के पास होता है, ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है, तो ये लोन पेयर उस ऑर्बिटल की साइड शिफ्ट होता है, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, तो बैक बॉन्डिंग ही होती है इसके अंदर, जो इसको क्या कराती है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड कराती है। नेक्स्ट सी एफ थ्री में अपन कहें कार्बन का जो वैकेंट ऑर्बिटल है फ्लोरीन के लोन पेयर से सेटिस्फाई होगा, ये भी बैक बॉन्डिंग है, तो फर्स्ट में बैक बॉन्डिंग है, थर्ड में है, फोर्थ में है, तो ओवरऑल कितनों में, थ्री ऐसी स्पीसी हैं जिनमें बैक बॉन्डिंग की पॉसिबिलिटी है, तो इंटीजर आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, most basic location in the following compound, सर्वाधिक क्षारीय स्थल कौन से वाला होगा? तो आपके मॉलिक्यूल में वन, टू, थ्री, फोर और फाइव लोकेशन इंडिकेट की गई हैं। इनमें से बेटा ये वाली है टू डिग्री अमाइन, ये है वन डिग्री अमाइन, ये वाला आपके पास साइक्लिक टू डिग्री अमाइन है, ये अपन कहें तो एक अमाइन ग्रुप लेकिन जिसका लोन पेयर रेजोनेंस में बिजी है, और यहाँ पे ये वो लोकेशन है जिसको यहाँ के लोन पेयर से डेंसिटी प्रोवाइड कराई जाती है। उसके पास अपना भी लोन पेयर है, लेकिन ये अपन कहें तो एक ग्वेनिडीन पैटर्न बन गया। ये जो सिस्टम होता है इस टाइप का, यहाँ पे ये जो नाइट्रोजन है या इस लोकेशन पे जो ऑक्सीजन अपन रख दें तो इसके लोन पेयर का सपोर्ट मिलकर के वो क्या हो जाता है, रिच हो जाता है, उसकी बेसिक लोकेशन ज्यादा बेटर हो जाती है। ऐसा सपोर्ट बाकी रिमेनिंग में से कहीं नहीं है, तो इसलिए सबसे बेटर लोकेशन कौन सी आई, थर्ड। तो इसलिए यहाँ पे जो आ, सबसे ज्यादा बेसिक अगर अपन कहें maximum basic most basic location जो है वो ये थर्ड वाली है। चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद, among the given pair how many pair in which first is more reactive than second। First की रिएक्टिविटी मोर होनी चाहिए किससे, AgNO3 के रेस्पेक्ट में, टुवर्ड्स AgNO3। कितने जोड़े हैं जिनमें फर्स्ट AgNO3 के प्रति सेकंड से अधिक क्रियाशील है? तो अगर मैं पहले पेयर की बात करूं तो ऐसा कंडीशन मुझे नहीं लग रहा, वजह उसकी क्योंकि RX और AgNO3 की इंटरेक्शन में AgX जब जाता है तो R पे पॉजिटिव चार्ज आता है, और वो पॉजिटिव अगर स्टेबल है, मैक्सिमम स्टेबल है, तो रिएक्टिविटी भी मैक्सिमम आएगी। तो यहां अगर मैं Br को निकालता हूं तो नो डाउट कार्बोकैटायन अच्छा है, लेकिन अगर मैं यहां वाला लेता हूं तो काफी अच्छा है। रीजन एरोमेटिसिटी जनरेट हो रही है, यहाँ पे ये प्लस जो है वो सिस्टम में एरोमेटिसिटी जनरेट कर रहा है, तो फर्स्ट से सेकंड की रिएक्टिविटी अच्छी है, लेकिन अपने को तो वो बताना है जहां फर्स्ट रिएक्टिव हो, तो ये अपने आंसर में नहीं आएगा। नेक्स्ट वाले में जाएं, आप इस आई को निकालें, सिस्टम एंटी एरोमेटिक हो रहा है, आप इस आई को निकालें, एंटी एरोमेटिक तो नहीं हो रहा, तो दोनों में से ज्यादा Best सेकंड है, लेकिन अपने को फिर नहीं लेना क्योंकि अपने को तो फर्स्ट वाले जहां पे फर्स्ट रिएक्टिव है वो वाला ऑप्शन चूज करना है। नेक्स्ट इसमें जाएं, तो यहां अपन कहें ये जो Cl है ये तो बेटा रिमूव ही नहीं होगा क्योंकि डबल बॉन्ड कैरेक्टर से ऐड है, जबकि इसके रिमूव होने के बाद बेंजिलिक कार्बोकैटायन आएगा, तो ये भी अपने नहीं ले सकते क्योंकि अपने को फर्स्ट रिएक्टिव चाहिए। तो यहाँ तो AgNO3 का टेस्ट ही नहीं आएगा, अपन कहें AgNO3 react करे जैसे यहाँ पे पॉसिबल नहीं है AgI का येलो पीपीटी बनाना। यहाँ गए, इसके जाने के बाद डांसिंग रेजोनेंस स्टार्ट होगा, जबकि ये जो Cl जाएगा एक नॉर्मल कैटायन बनेगा फोर मेंबर, तो दोनों में से ज्यादा बेटर कौन से वाला है, फर्स्ट वाला, तो ये बिल्कुल ऑप्शन आ जाएगा अपना। यहां अपन कहें इन दोनों में कंपेयर करें, इसके जाने के बाद जो प्लस आया, यहाँ पे जो प्लस आया, तो यहाँ वाला जो प्लस है वो एरोमेटिक है, तो इसलिए फर्स्ट ज्यादा बेटर है, ये भी अपने आंसर में जाएगा। इसमें जाएं, Br को निकालोगे, AgBr बनाओगे, ट्रोपोलियम एक एरोमेटिक कार्बोकैटायन बनेगा, जबकि यहाँ एंटी एरोमेटिक, इसलिए ये भी आंसर में जाएगा। फर्स्ट की रिएक्टिविटी AgNO3 के साथ अच्छी है। यहाँ पे आप इस Cl को रिमूव करते हैं तो जो प्लस आ रहा है वो भी एक एरोमेटिक सिस्टम है, और यहाँ अपन कहें जो प्लस आ रहा है वो एरोमेटिक नहीं है, तो ये भी लेना है। तो ओवरऑल आपको देखना क्या है, हेलोजन को रिमूव करो, AgCl का व्हाइट पीपीटी, AgBr का पेल येलो और AgI का डार्क येलो कलर का पीपीटी आना है। SN1 type की रिएक्शन होनी है, कार्बोकैटायन बनना है, कार्बोकैटायन Best है, रिएक्टिविटी Best है। फर्स्ट वाले पेयर में बेटर कैटायन सेकंड है, नेक्स्ट वाले में भी सेकंड है, थर्ड वाले में अपन कहें तो भी सेकंड है। इस फोर्थ वाले जी वाले कॉम्बिनेशन में अगर देखते हैं तो यहाँ पे अपन कहें डांसिंग रेजोनेंस, और यहाँ पे अपन कहें एक टू डिग्री कैटायन जो हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबल है, या फिर वो रीअरेंज होकर के स्मॉल रिंग बनाएगा। लेकिन बेटा रीअरेंजमेंट भी अपन कहें तो रिएक्टिविटी अगर बात कर रहा है तो उसमें वो रीअरेंजमेंट वाला जो टाइम है वो रेट को कम करेगा, इसलिए बेटर रहेगा ये। फिर अगर इनमें कहें तो ये एरोमेटिक हो गया, ये एरोमेटिक हो गया, पैरेलल वाले एरोमेटिक नहीं, यहाँ पे अपन कहें तो एरोमेटिक है, तो ये तीनों और ये, तो ओवरऑल कितने ऐसे पेयर हैं जहां पे फर्स्ट की रिएक्टिविटी जो है वो सेकंड से बेटर है। टोटल पेयर आ गया आपके पास फोर पेयर। नेक्स्ट देखिए इसके बाद how many compounds are aromatic, कितने अणु एरोमेटिक हैं ये बताना है। तो मॉलिक्यूल में एरोमेटिक बताना है, तो फर्स्ट वाले में देख लो बेटा, अपने को देखना है cyclic system, planar system, resonance और four N plus two delocalised pi electron. तो यहां मैं अगर काउंट करता हूं साइक्लिक प्लेनर रेजोनेंस वाइज तो कोई प्रॉब्लम नहीं, सिस्टम में है ही two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen, बिल्कुल एटीन इसमें आता है। एन का वैल्यू अगर आप फोर रख लें तो फोर मल्टीप्लाई फोर सिक्सटीन और टू एटीन, तो ये अपने आंसर में आएगा, एरोमेटिक है। ओपन चेन मॉलिक्यूल कोई एरोमेटिक नहीं होता, साइक्लिक होना चाहिए। इसमें जाओगे तो यहाँ पे अपन कहें तो ये जो नाइट्रोजन है ये sp3 आ गया, sp3 आ गया तो इस साइक्लिक सिस्टम में, क्योंकि मिनिमम वन साइकिल जो है वो साइक्लिक प्लेनर रेजोनेंस और इस नंबर में डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन रखे तब अपन बात करते हैं एरोमेटिसिटी की। तो एक रिंग है, उस एक रिंग में sp3 आ गया तो पॉसिबल नहीं था। यहां जाएं तो ये एंटी एरोमेटिक कैटेगरी में जाएगा, टू और टू फोर, फोर पाई का रेजोनेंस होगा। ये वैसे ही नॉन एरोमेटिक होता है, टब शेप का एक स्पेशल मॉलिक्यूल है। ये बिल्कुल एरोमेटिक है, ट्रोपोलियम कहते हैं हम इसे, ट्रोपोलियम कार्बोकैटायन, सिक्स पाई का रेजोनेंस है। फर्स्ट हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। ये एंटी एरोमेटिक हो गया क्योंकि टू और टू फोर का रेजोनेंस हो रहा है। यहाँ पे अपन कहें तो ये एरोमेटिक कैटेगरी में आएगा क्योंकि सिस्टम में ओनली कितने पाई का रेजोनेंस है, टू पाई का। और यहाँ ये वाला एंटी एरोमेटिक कैटेगरी में जाएगा क्योंकि वैकेंट ऑर्बिटल के साथ रेजोनेंस होगा बट फोर पाई का। यहाँ देखने में ऐसा लगता है कि टेन पाई का रेजोनेंस है, लेकिन यहाँ के जो एच एच है उनके रिपल्शन की वजह से सिस्टम नॉन प्लेनर होकर क्या हो जाता है, नॉन एरोमेटिक। तो ये एक स्पेशल मॉलिक्यूल है, नॉन एरोमेटिक में रखते हैं। ये एक स्पेशल मॉलिक्यूल है लगने को, ये एंटी एरोमेटिक दिखता है, ये एरोमेटिक दिखता है, पर होते क्या है, नॉन एरोमेटिक। ये एंटी एरोमेटिक में आएगा, लेकिन अपने को तो एरोमेटिक बताना था। एरोमेटिक बताना है तो ये बताइए, एरोमेटिक बताना है तो ट्रोपोलियम बताइए, एरोमेटिक बताना है तो ये बताइए। तो पूरी कैटेगरी में एरोमेटिक कितने हैं, थ्री। ये पूरा जो ग्रुप था, ग्रुप में थ्री एरोमेटिक। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद number of compound unstable at room temperature. कमरे के ताप पर अणुओं की संख्या है, अस्थाई, अस्थाई अणुओं की संख्या कितनी है, अनस्टेबल कौन से वाले? तो बेटा आपके पास तीन टाइप के साइक्लिक मॉलिक्यूल होते हैं, aromatic, anti aromatic, non aromatic. आपको मालूम है रूम टेम्परेचर पे जो एग्जिस्ट नहीं करता वो एंटी एरोमेटिक होता है। जैसे आपका ये पहला एग्जांपल है एंटी एरोमेटिक, क्योंकि इसमें फोर पाई का कॉन्जुगेशन है, four n delocalised pi electron. यहां जाओगे तो ये भी एंटी एरोमेटिक है, ये तो एरोमेटिक है, ये इस कैटेगरी में नहीं आएगा। ये भी नॉन एरोमेटिक है, ये भी इस कैटेगरी में नहीं आएगा, ये एरोमेटिक है। यहाँ जाओगे तो ये भी नॉन एरोमेटिक है क्योंकि ये कार्बन एस पी थ्री आ गया। ये वाला एंटी एरोमेटिक है क्योंकि इन बोरॉन के पास वैकेंट ऑर्बिटल होता है तो फोर पाई का कॉन्जुगेशन सिस्टम में मूव करता है, तो ये भी एंटी एरोमेटिक। तो एंटी एरोमेटिक वो है, आपको इसमें से बेसिकली इनडायरेक्ट वे में एंटी एरोमेटिक के बारे में पूछा गया और वो आपके पास कितने मॉलिक्यूल हैं, वन टू थ्री। तो इसलिए यहां भी आंसर क्या रहेगा, थ्री रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद, how many compound have odd number of alpha hydrogen. कितने अणुओं में अल्फा एच की संख्या विषम है? तो देखो बेटा ये दोनों डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड के पास यहाँ पे अल्फा एच कितना है, क्योंकि डबल बॉन्ड से नेक्स्ट कार्बन का जो है वो अपने को काउंट करना है। तो यहाँ पे अपन कहें तो वो अल्फा एच का नंबर कितना आया, वन आया। तो यहाँ जाएं तो वो अल्फा एच का नंबर कितना आया, नाइन आया। यहाँ पे जाएं अल्फा एच का नंबर कितना है, सिक्स है। यहाँ अल्फा एच का नंबर टू है।
यहाँ पे अल्फा एच का नंबर 4 है, यहाँ अल्फा एच का नंबर कहें तो यहाँ 2, यहाँ 2 और यहाँ 1, तो टोटल आ गया 5। और यहाँ कहें तो टोटल आएगा 8। ये अल्फा एच डबल बॉन्ड से नेक्स्ट जाइए हाइपर कॉन्जुगेशन के लिए। आपकी जितनी भी स्पीसी हैं सब डबल बॉन्ड वाली हैं। डबल बॉन्ड का नेक्स्ट जो कार्बन है वो अल्फा कार्बन, और उस अल्फा कार्बन के एच से क्या शो होता है, हाइपर कॉन्जुगेशन शो करता है वो। तो उनके एच का नंबर अगर अपन काउंट करते हैं तो ओड नंबर में, विषम नंबर में अपन कहें तो एक तो आपकी ये जो फर्स्ट स्पीसी है इसमें ओड नंबर में है, नेक्स्ट आपकी जो सेकंड स्पीसी है इसमें है, फिर अपन कहें तो आपका ये वाला मॉलिक्यूल है। टोटल मॉलिक्यूल जिनमें अल्फा एच का नंबर ओड नंबर में है वो कितने आ रहे हैं, 3 आ रहे हैं। Clear? Total number of moles of sodium bicarbonate consumed during given reaction will be X. The value of X will be, भाई ये जो मॉलिक्यूल गिवन है उसको सोडियम बाइकार्बोनेट के X मॉलिक्यूल से आप रिएक्ट कराएं तो X के कितने मॉलिक्यूल कंज्यूम होंगे। तो देखो सोडियम बाइकार्बोनेट का टेस्ट शो करने के लिए कंडीशन है स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को बनाएगा, तो इस पूरी रिएक्शन में H2CO3 फॉर्म होगा जिसका एसिडिक लेवल उससे बेटर है, वहां पे रिएक्शन होगी। तो ऐसा कार्बोक्सिलिक में पॉसिबल है, ऐसा सल्फोनिक में पॉसिबल है, फिनॉल और एल्काइन में पॉसिबल नहीं है। तो बोले तो कार्बोक्सिलिक H2CO3 जनरेट करता है, सल्फोनिक जनरेट करता है, तो यहाँ पे आपको बाइकार्बोनेट के मॉलिक्यूल कितने लेने हैं, 2। X का वैल्यू क्या आएगा, 2 आएगा। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, हाँ तो बच्चों इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है number of sp2 sp2 sigma bond present in given compound. Molecule में sp2 sp2 सिग्मा बंधों की संख्या क्या है। देखो जो मॉलिक्यूल गिवन है वहां पे 1 2 3 और 4 कार्बन डबल बॉन्डेड है। डबल बॉन्डेड है इट मींस यहाँ पे कौन सा हाइब्रिडाइजेशन अप्लाई हो रहा है, sp2। रिमेनिंग अपन कहें तो sp3 है, क्योंकि अपने को देखना है sp2 sp2 सिग्मा। तो अगर इस स्ट्रक्चर में मैं कहूं तो आपके पास ये जो कार्बन है इस कार्बन से कनेक्ट होगा, यहाँ पे जो सिग्मा बॉन्ड बना है, डबल बना है वैसे तो, सिग्मा बॉन्ड में जो ओवरलैपिंग अप्लाई हुई है वो कौन से वाली हुई है, sp2 sp2। यहाँ वाले पे भी सिग्मा में कौन सी अप्लाई हुई है, sp2 sp2, और यहाँ वाले सिग्मा में भी जो अप्लाई हुई है वो कौन सी, sp2 sp2। तो 1 2 3। बाकी रिमेनिंग में अपन कहें भाई यहाँ पे sp2 था, यहाँ पे अटैच हो रहा है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इधर वाला कार्बन sp3 है, तो यहाँ अगर ओवरलैप हुआ है तो sp2 sp3 हुआ है। या अगर कोई कहे यहाँ पे जो सिग्मा बॉन्ड बना है वो, वो वाला अगर अपन कहें तो sp2 ने S के साथ ओवरलैप किया है, तो अपने को जो टारगेट दिया गया था वो sp2 sp2 का दिया गया था, तो बोले तो 1 2 3, तो टोटल आंसर इसके लिए आएगा आपका 3। क्लियर है? हाँ तो बच्चों यहां से आपका जीओसी पीओसी का JEE एडवांस वाला पार्ट 2 शुरू होता है। पार्ट 2 में सबसे पहले आपके पास 4 पैराग्राफ दिए गए हैं। 4 पैराग्राफ में 1 ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, करेक्ट पे 3 मार्क्स हैं, इनकरेक्ट पे माइनस वन मार्क्स है। चलो देखते हैं, क्वेश्चन करते हैं।
अब पैसेज क्या है? Mixture of acidic compound can be separated by controlled neutralization using suitable base. भाई आपके पास ये फोर मॉलिक्यूल का मिक्सचर है, मिक्सचर डिसॉल्व किया गया है किसमें? Diethyl ether, ether ether mixture है, और फिर इस सेपरेशन स्कीम से इसको सेपरेट किया गया है। अम्लीय यौगिकों के मिश्रण को उपयुक्त क्षार का प्रयुक्त करके नियंत्रित उदासीकरण द्वारा पृथक्कृत किया गया है। ये वाला आपने यहाँ पे क्या लिया, बेस लिया, और आप इसको सेपरेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे ऐसी एक विधि का वर्णन नीचे दिया गया। ये पूरा स्कीम आपको दिखा दिया गया। ये मॉलिक्यूल थे, सोडियम बाइकार्बोनेट एक्वस आपने लिया, एक्वस लेने पे एक एक्वस लेयर बनी होगी। अब आप यहाँ पे आपको टेक्निकली मालूम है कि सोडियम बाइकार्बोनेट का जो H C O three negative ion है वो कार्बोक्सिलिक या सल्फोनिक एसिड के H से तो H two C O three बना पाएगा, बट इन दोनों से नहीं बना पाएगा। तो इसका मतलब इस ईथर, जो ये इथरल कॉम्प्लेक्स आपके पास ईथर का जो सॉल्यूशन है जिसमें ये सब डिसॉल्व किए गए हैं, उसको आपने जब सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्ट करवाया तो ये फर्स्ट टू मॉलिक्यूल जो थे वो एक्वस लेयर में आ गए होंगे, बाकी दोनों के दोनों किस में रहे होंगे? ईथर लेयर में। ये रही ईथर लेयर, तो ईथर लेयर में थे ये दोनों, बोले तो Q, और जो P है उसमें चले जाएंगे ये दोनों। अब वहां पे आपने HCl लगाया, HCl लगाने पे क्या हुआ, ये जो सल्फोनिक एसिड है, ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसका सोल्ट बना था, सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्ट हुआ तो सोडियम सॉल्ट बना, मतलब यहाँ पे ये जो सल्फोनिक एसिड था इसका सोडियम सॉल्ट होगा, और वहां जो ये कार्बोक्सिलिक एसिड है उस कार्बोक्सिलिक एसिड का भी क्या होगा, सोडियम सॉल्ट। ये ये आपके पास P है। अब आप इसके अंदर अगर HCl डालेंगे तो क्या होगा, बोले तो Cl चला जाएगा इन Na के साथ, और ये H वापस से गेन करके क्या बना लेगा, सल्फोनिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड। और अगर आप इस ईथर लेयर के अंदर सोडियम हाइड्रोक्साइड डालते, आपको मालूम है OH नेगेटिव जो है फिनोलिक H को लेकर के वाटर बना पाएगा, लेकिन अल्कोहल के साथ ऐसा नहीं करेगा, क्योंकि रूल है स्ट्रॉन्ग एसिड से वीक एसिड बनेगा। सल्फोनिक कार्बोक्सिलिक H2CO3 बना पाते हैं, ये दोनों नहीं बनाते क्योंकि उनसे स्ट्रॉन्ग है। फिनॉल वाटर बना पाता है, अल्कोहल वाटर नहीं बना पाता क्योंकि फिनॉल से वीक होता है वाटर, लेकिन अल्कोहल से स्ट्रॉन्ग होता है, एथेनॉल से स्ट्रॉन्ग होता है वाटर। तो ओवरऑल यहाँ पे अपन कहें तो यहाँ एक्वस लेयर में कौन आएगा, फिनॉल का सॉल्ट, जिसको तुम HCl से रिएक्शन करा के फिनॉल बना लोगे, और ईथर लेयर में लास्ट में कौन रह जाएगा, एथेनॉल। ये तो बेटा पैसेज की समरी है। चलो अब हमने क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन में देखिए, which compound of the mixture is present in fraction R. वापस पीछे जाके देख लो, यहां पे बात कह रहा है आर में कौन से वाले एसिड होंगे, तो आपको मालूम है सोडियम बाइकार्बोनेट से दो ही रिएक्ट कर पाए थे, दो का ही सॉल्ट बना था, पी दोनों बने थे, तो इन दोनों से ही अपन कहें तो दोनों के दोनों ही आर फ्रैक्शन में होंगे। देखो क्या था, अंश आर कौन से यौगिकों का मिश्रण है, सल्फोनिक एसिड का, कार्बोक्सिलिक एसिड का, फिनॉल का, या फिर दोनों का। तो इसे छोड़ दो भैया, ये दोनों लो, ये दोनों लेने हैं तो दोनों के लिए आंसर तो अपने को एक ही चूज करना है, वो एक आपके लिए ये आ रहा है, क्योंकि इन दोनों को कवर करा दे वो आपका आंसर कौन सा होगा, फोर्थ। क्लियर है? चलिए, मिश्रण का कौन सा अवयव एस में निष्कर्षित होता है? Which component of mixture is extracted in S. चलिए एक बार देखते हैं एस क्या था। ये एस, ये, ये वाले एस की बात हो रही, तो एस में अपने को मालूम है ये पी में चला गया तो क्यू में था कौन, क्यू में ये दोनों थी। उस क्यू की आपने रिएक्शन NaOH से करवाई तो NaOH से कराने पे किसका सॉल्ट बना, फिनॉल का। तो यहाँ पे अपन कहें तो एस में कौन था, फिनॉल का सोडियम सॉल्ट, सोडियम फेनॉक्साइड। तो यहाँ देखो कार्बोक्सिलिक नहीं, यहाँ पे कहें कार्बोक्सिलिक तो पहले ही एक्सट्रैक्टेड हो गए, फिनॉल है बिल्कुल, और अल्कोहल नहीं हो सकता, कार्बोक्सिलिक ऊपर वाले फ्रैक्शन में चला गया, तो आपके पास क्या आएगा, फिनॉल आएगा, सेकंड आएगा। तो यहाँ पे फोर्थ, यहाँ सेकंड, तो इसके लिए आंसर फोर्थ रहेगा, इसके लिए सेकंड रहेगा। हालाँकि आप इसको साथ साथ देखें, इसमें ये जो पूरा डाटा दिया है इसके बेस पे अगर आप देखते हो तो समझ में आ जाता है एक्वस लेयर में कौन जाएँगे, ये दोनों, ईथर लेयर में कौन जाएँगे, ये दोनों, उसके बाद फिर एक्वस लेयर में कौन जाएगा, फिनॉल। और सब पे एक ही थीम अप्लाई होनी है, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड बनाएगा, सल्फोनिक कार्बोक्सिलिक जो है H2CO3 बना पाएँगे, फिनॉल अल्कोहल नहीं। फिनॉल अल्कोहल में से वाटर बना पाएगा कौन, फिनॉल, अल्कोहल नहीं। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन हो गया भाई। नेक्स्ट देखें, ये आपका पहला पैसेज हो गया, पहले पैसेज के दो क्वेश्चन हो गए हैं। आगे वाले में चलें, नेक्स्ट पैसेज देखते हैं। Electron deficient species known as electrophiles. ठीक बात, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी होती है वो इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करते हैं रिएक्शन में। All positively charge species are not electrophilic, ये भी ठीक बात है भाई। क्या होता है, Na पॉजिटिव है या Mg पॉजिटिव टू है या H3O पॉजिटिव है, ये होते तो पॉजिटिव हैं बट इलेक्ट्रोफाइल, रियल इलेक्ट्रोफाइल नहीं होते, क्योंकि यहाँ कहीं डेफिशिएंसी की बात नहीं होती है। ये तो नोबेल गैस कॉन्फ़िगरेशन है और ये अपना लोन पेयर देके पॉजिटिव चार्ज गेन कर रहा है, तो सभी पॉजिटिवली चार्ज स्पीसी को देखकर इलेक्ट्रोफाइल हो ऐसा जरूरी नहीं है। Covalent compound having complete octet but if central atom has unfilled d orbital also act as electrophile, ये भी ठीक बात कह रहा है। कोवेलेंट मॉलिक्यूल जिनमें अपन कहें तो ऑक्टेट कंप्लीट दिखाई देता है लेकिन वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं, अनफिल्ड डी ऑर्बिटल होते हैं, वो भी इलेक्ट्रोफाइल होते हैं। जैसे ये, ये हिंट कर रहा है PCl5 लाइक स्पीसी पे। अब PCl5 में अगर आप कहें SiCl4 में अगर आप कहें तो फास्फोरस का सिलिकॉन का ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका तो ऑक्टेट एक्सटेंशन हुआ हुआ है, तो बोले तो सुपर ऑक्टेट मॉलिक्यूल है, लेकिन उसके बाद भी ये दोनों डेफिशिएंट हैं, इलेक्ट्रोफाइल का बिहेव करते हैं, क्योंकि इनके पास क्या होता है, वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं। Next, all electrophiles are not always Lewis acid. Electrophile वो है जो इलेक्ट्रॉन को लव करे, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करे, वो इलेक्ट्रोफाइल है। लेकिन जरूरी नहीं है कि कोई इलेक्ट्रोफाइल है तो वो लेविस एसिड भी हो, क्योंकि लेविस एसिड में वैसे क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन का पेयर ले। अब ऐसे अपन कहें तो फ्री रेडिकल एक स्पीसी होती है जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होती है, इलेक्ट्रोफाइल होती है, लेकिन उसको अपन लेविस एसिड कैटेगरी में नहीं रख सकते, क्योंकि लेविस एसिड बनने के लिए उसके पास क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन पेयर गेन करने की पॉसिबिलिटी होनी चाहिए। तो इलेक्ट्रॉन की कमी वाली प्रजाति को इलेक्ट्रॉन्स नहीं कहते हैं, ठीक। धनात्मक चार्ज वाली प्रजाति इलेक्ट्रॉन्स नहीं, नहीं होती, सभी होती तो है, सभी नहीं होती। बोले तो एक्स प्लस तो होता ही है, एनओ प्लस तो होता ही है। फिर अपन कहें सहसंयोजक यौगिकों में अष्टक पूरा होता है, लेकिन केंद्रीय परमाणु में डी कक्षक होता है, अष्टक पूर्ण होता है, यदि केंद्रीय परमाणु में खाली डी कक्षक होता है तो इलेक्ट्रॉन स्नेही के रूप में काम करते हैं। सभी इलेक्ट्रॉन स्नेही हमेशा लुईस अम्ल हो जरूरी नहीं। चलिए, ये तो बेटा बात हो गई पैसेज की। अब देखें, which of the following is not electrophile, कौन सा इलेक्ट्रॉन स्नेही नहीं है? H plus तो है भाई, सी एच थ्री प्लस तो है, बी एक्स थ्री भी है, एन एच फोर प्लस नहीं है। बताओ एन एच फोर में एन एच थ्री के बाद एक लोन पेयर देने से नाइट्रोजन पे प्लस आ गया, तो ये डेफिशिएंसी कहाँ शो कर रहा है? इलेक्ट्रॉन अगर आप दोगे तो कहाँ दोगे इसे? तो बोले तो ये आपको आंसर देना है। ये सब के सब आपके आंसर नहीं है, क्योंकि उसने कहा इलेक्ट्रोफाइल कौन नहीं है वो आपको लेना था, तो इलेक्ट्रोफाइल जो नहीं है वो क्या है? N H three, N H four plus. Which of the following is electrophilic in nature, कौन से वाला इलेक्ट्रोफाइल है? भाई सी ओ टू कहूं तो बिल्कुल इलेक्ट्रोफाइल है, ऑक्टेट तो कंप्लीट है, लेकिन यहाँ पे इस बॉन्ड ओपनिंग से कार्बन पे क्या आ जाती है? डेफिशिएंसी। एच थ्री ओ प्लस में अपन कहें तो ये इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, ये इलेक्ट्रोफाइल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एक लोन पेयर देने से इस पे प्लस आ गया है, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन गेन नहीं कर सकता क्योंकि ऑक्टेट ऑक्सीजन का कंप्लीट है। सी एच फोर इलेक्ट्रोफाइल नहीं है क्योंकि कंप्लीट ऑक्टेट वाला है। A L C L four भी अपन कहें तो इलेक्ट्रोफाइल नहीं है क्योंकि एल्यूमिनियम के फोर बॉन्डिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो आपके पास इलेक्ट्रोफाइल जो बचा वो कौन सा बचा? सी ओ टू। क्लियर? चलिए, तो यहाँ पे आपके पास हो गया ये सेकंड पैसेज हो गया है। थर्ड पे आ जाओ बेटा, नेक्स्ट देखते हैं। हाँ तो बच्चे नेक्स्ट इसके बाद पैसेज आपका थर्ड है। The process where a hydrogen atom attached to alpha carbon of carbonyl compound move to the carbonyl oxygen atom is known as enolization of keto-enol tautomerism. ठीक बात, वो वाला प्रोसेस जिसमें कार्बोनिलिक कार्बन का अल्फा कार्बन से जुड़ा एक हाइड्रोजन कार्बोनिल ऑक्सीजन पर चला जाता है, इसको कीटो इनोल चलावे होता है, इनोलीकरण के रूप में जानते हैं। जैसे आपको ये मॉलिक्यूल दे रखा है कार्बोनिल, यहाँ पे अगर कोई H है और वो H यहाँ से मूव करके यूं चला जाए तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें, इनोल में। इसको कीटो इनोल चलावे होता है, कीटो इनोल टोटोमेरिज्म कहते हैं। समावयवी कार्बोनिल और इनोल की संरचना चलावयवी है, ये दोनों आपस में क्या होते हैं, टोटोमर होते हैं। इनको अपन क्या कहते हैं, isomer carbonyl and enol structure are tautomers. ये टोटोमर्स इक्विलिब्रियम शो कर रखा है। के टी का मतलब यहाँ क्या है, टी से बोले तो क्या है, टोटोमेरिक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। टोटोमेरिज्म आप करा रहे हो, उसका जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, product upon substrate, equilibrium constant का फॉर्मूला ये होता है, तो प्रोडक्ट इनोल है, सबस्ट्रेट कार्बोनिल है। तो केटी का मतलब इनोल, इनोल अगर इंक्रीज होता है तो केटी का वैल्यू इंक्रीज होता है, और अगर कार्बोनिल इनोलाइजेशन कम होता है तो इसका मतलब केटी का वैल्यू क्या होगा, डिक्रीज होगा। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। Arrange the following compound in decreasing order of KT. KT का डिक्रीजिंग ऑर्डर बताना है, तो केटी के घटते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है। तो ऑर्डर के अंदर सबसे पहले वो बताना है जिसका इनोल सबसे Best. तो अगर मैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ मॉलिक्यूल को ऑब्जर्व करूं तो फोर्थ एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसका H जब इनोल में कन्वर्ट होगा तो काफी बेटर कंडीशन होगी, एरोमेटिक इनोल होगा। अप्रोक्स 99% अपन कहें तो 99% से भी प्लस अपन कहें इनोलाइजेशन का चांस होता है। मोनोकीटो में इनोलाइजेशन सबसे कम होता है। ये डाइकीटो का केस है, ये डाइकीटो का केस है, तो इससे तो ये बेटर है। सबसे आगे एस आना चाहिए, सबसे पीछे आर आना चाहिए, तो हमें हिंट मिल गया, तो ये तो अपना आंसर हो नहीं सकता। नेक्स्ट कहें एस और आर, बिल्कुल एस टॉप पे है, आर बॉटम पे है, चलेगा, ये भी नहीं होगा। नेक्स्ट पे जाएं, एस और आर, ये लो, ये भी नहीं होगा। क्वेश्चन अपना सॉल्व हो गया। अब बात आती इन दोनों में से इसने इसको ज्यादा बेटर क्यों नहीं माना, वजह उसकी क्योंकि ये जो एस्टर ग्रुप दिया हुआ है इससे, इससे ये दोनों रेजोनेंस में सेटिस्फाई हो जाते हैं, तो इस वाले एच को एसिडिक करने में इसका अच्छा रोल नहीं होता। हालांकि दोनों के अंदर काफी बड़ा डिफरेंस जनरेट हो जाता है। तो नंबर वन पे एस, फिर क्यू, फिर पी और फिर आर, तो ये आपका आ जाएगा सेकंड आंसर। नेक्स्ट देखें इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कहता है, Which of the following has least value of KT. KT का मिनिमम वैल्यू किसका है, तो केटी का मिनिमम वैल्यू मतलब जिसका इनॉल, भाई केटी है क्या, केटी का फॉर्मूला देख लीजिए। इसका मिनिमम वैल्यू करने के लिए क्या होगा, इसका वैल्यू हाईएस्ट होना चाहिए, तो ये अपने आप मिनिमम हो जाएगा, दोनों का रिलेशन इनवर्स है, तो इसका मतलब इनोलाइजेशन कम होना चाहिए। तो भाई पहले वाले में तो बहुत अच्छा इनोलाइजेशन होता है, वजह उसकी क्योंकि एरोमेटिक प्रोडक्ट बन रहा है। यहाँ यहाँ और इसमें अगर अपन कंपेयर करें, इसका भी अच्छा इनोलाइजेशन होता है, अभी बताया था अप्रोक्स 76% जाता है, इसका अप्रोक्स 99% से भी प्लस जाता है। तो यहाँ अब रहे ये दो मॉलिक्यूल, इन दोनों मॉलिक्यूल में अगर मैं कहूं तो यहाँ पे क्या है, ये जो दोनों सीओ हैं, दोनों सीओ के अंदर आप जानते हैं ये नेगेटिव नेगेटिव पोल है, ये पॉजिटिव पॉजिटिव पोल है। ये रिपल्शन से बचने के लिए सिंगल बॉन्ड को बार बार रोटेट करते हैं, तो काफी इसके लिए अपन कहें तो कन्फर्मर फॉर्म रहेंगी, तो इसलिए ये इनोलाइजेशन में जाना ही नहीं चाहते। जबकि यहाँ पे आप इस बॉन्ड को रोटेट नहीं कर सकते, कन्फर्मर कंडीशन में नहीं ले जा पाते, तो यहाँ पे ये एच लेकर के क्या करता है, इनोल बनाता है। इनोल बना के फिर उसके बाद जो इनोल उसका बनेगा उस इनोल फॉर्म का यहाँ पे क्या हो जाएगा, एच बॉन्डिंग। जबकि यहाँ एक दूसरा ऑप्शन है सिंगल बॉन्ड का रोटेशन करना, तो इसलिए यहाँ पे उसने केटी का सबसे कम मान लीएस्ट वैल्यू कहा है, तो वो लीएस्ट वैल्यू वाला आंसर जो होगा वो कौन सा होगा, थर्ड होगा। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद पैसेज फोर जो है, the common techniques used for purification are as follow. Purification की जो टेक्निक्स हैं, सब्लिमेशन है, क्रिस्टलाइजेशन है, डिफरेंशियल एक्सट्रैक्शन है, डिस्टिलेशन है, क्रोमेटोग्राफी है। ठीक, तो ये फाइव मेथड होते हैं जिनको अपन यूज करते हैं प्यूरिफिकेशन के पर्पज से। Identify correct statement for crystallization. तो आप क्रिस्टलाइजेशन की बात करें तो वहां पे करेक्ट स्टेटमेंट आपको आइडेंटिफाई करना है, क्रिस्टलीकरण के लिए सही कथन बताना है। सारे स्टेटमेंट हैं, चेक करते हैं। Repeated crystallization becomes necessary for the purification of compounds containing impurities of comparable solubilities. Crystallization का कंसेप्ट क्या है? क्रिस्टलाइजेशन का कंसेप्ट ये है कि अगर मटेरियल और उसकी इंप्योरिटी का किसी एक स्पेसिफिक सॉल्वेंट में जो डिसॉल्व होने का कैरेक्टर है वो डिफर है, तो वहां पे अपन क्रिस्टलाइजेशन मेथड यूज करते हैं। अब अगर वो कंपेरेबल सॉल्युबिलिटीज अगर वो शो करता है, सॉल्युबिलिटी सॉल्वेंट के अंदर मिक्स मॉलिक्यूल की और जो इंप्योरिटी है उन दोनों की डिफर आती है, या अपन कहें तो माइन्यूट डिफरेंस अगर रहता है, तो आप प्रोसेस को बार बार रिपीट करते हैं। रिपीटिंग क्रिस्टलाइजेशन वहां पे जरूरी होता है, क्योंकि बार बार अगर आप ऐसा करेंगे तो जो उसके अंदर फिल्ट्रेट रहेगा उसके अंदर से अपन मैक्सिमम जो अमाउंट है अपने मटेरियल का वो गेन कर पाएंगे। तो बिल्कुल तुलनीय विलेयता की अशुद्धियों वाले यौगिक के लिए शुद्धिकरण बार बार क्रिस्टलीकरण करना जरूरी होता है। ये तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। चलिए आगे बढ़िए। फिर अपन कहें this method is used to separate volatile liquid from non volatile impurities. इस विधि का उपयोग वाष्पशील तरल को गैस वाष्पशील अशुद्धियों को अलग करने के लिए किया जाता है। नहीं, वोलेटाइल मटेरियल इनवोलेटाइल जो आपकी इंप्योरिटीज है उनसे सेपरेट होती है, इसको डिस्टिलेशन प्रोसेस कहते हैं बेटा, क्रिस्टलाइजेशन कहते ही नहीं, तो ये गलत हो गया। Crude oil in petroleum industry purified by crystallization method. Petroleum उद्योगों में कच्चे तेल को क्रिस्टलीकरण से शुद्ध किया जाता है, नहीं। पेट्रो प्रोडक्ट जो है, क्रूड ऑयल जो है, उसको भी डिस्टिलेशन से, और डिस्टिलेशन भी कौन से वाला, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सेपरेट करते हैं। Lye in soap industry purified by crystallization method.
साबुन उद्योग में लाई का शुद्धिकरण क्रिस्टलीकरण विधि से किया जाता है, नहीं। जो सोप इंडस्ट्री है उसमें जो लाई या ग्लिसरीन जो है उसको सेपरेट करने के लिए हम वैक्यूम डिस्टिलेशन या लो टेम्परेचर लो प्रेशर पर जो डिस्टिलेशन किया जाता है उसका यूज करते हैं। तो ये भी रॉन्ग हो गया। तो आपको बताना क्या था, करेक्ट स्टेटमेंट बताना था, तो करेक्ट आपके पास कौन सा आ गया, फर्स्ट था। चलिए नेक्स्ट इसके बाद देखिए, Formula of R F is retardation factor. Chromatography पढ़ेंगे तो क्रोमेटोग्राफी के अंदर कॉलम क्रोमेटोग्राफी आप जब देखते हैं तो वहां आरएफ की बात आती है। आरएफ रिटार्डेशन फैक्टर का फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला यहां पे कह रहा है distance moved by the solvent from baseline, distance moved by the substance from baseline. तो ये अपोजिट दे दिया भाई। एक्चुअल में सबस्टेंस जो होती है वो बेस लाइन से कितना मूव करती है वो एक्स होगा और सॉल्वेंट जितना मूव करेगा वो वाई होगा। तो ये फॉर्मूला इनकरेक्ट है। नेक्स्ट वाले फॉर्मूला को देखें, distance moved by substance from base line perfect है, distance moved by solvent from base line, तो ये वाला फॉर्मूला आपका आरएफ का करेक्ट रहेगा। बोथ नहीं होंगे, नन भी नहीं होगा। पदार्थ द्वारा आधार रेखा से चली गई दूरी, विलायक द्वारा आधार रेखा से चली गई दूरी, तो ये आरएफ का अपन कहें तो फॉर्मूला रहेगा। यहां से आपका सेक्शन बी स्टार्ट होता है। यहाँ 17 क्वेश्चन है, फोर ऑप्शन रहेंगे, वन या मोर देन वन उनमें से करेक्ट रहेगा। अगर आपका पूरा क्वेश्चन सही है फोर मार्क्स, बाकी रिमेनिंग केस में माइनस वन रहेगा। चलिए भाई देखिए इसके बाद क्या है क्वेश्चन में। Consider the following negatively charged ion. आपके पास दो नेगेटिवली चार्ज्ड आयन पड़े हैं, इनको देख लीजिए, आपके सामने है। तो इनके लिए आपको करेक्ट स्टेटमेंट देखना है, सही इसमें से कथन कौन सा है। चार कथन है, चेक करते हैं, स्टेटमेंट चेक करते हैं। First is more stable than second. First वाला सेकंड वाले के कंपैरिजन में मोर स्टेबल है, तो ठीक बात है बेटा, क्योंकि फर्स्ट वाला जो नेगेटिव है उसको सीओ रेजोनेंस देगा, सीओ ओनली ऑन रेजोनेंस इसे देगा, बट ये जो सीओ है इसके पास दोनों साइड से रेजोनेंस है, तो इस नेगेटिव का अच्छा मूवमेंट नहीं हो पाएगा। फर्स्ट अच्छा है, बिल्कुल ठीक है, सेकंड के कंपैरिजन में फर्स्ट की स्टेबिलिटी अच्छी है क्योंकि उसके पास रेजोनेंस कराने के लिए प्रॉपर वन सीओ है, लेकिन इस सीओ का इंटेंशन बहुत साइड होने की वजह से नेगेटिव का डिस्ट्रीब्यूशन उतना अच्छा नहीं होगा। फिर CO bond length is greater than greater first than second. Second की तुलना में फर्स्ट में सीओ बॉन्ड लेंथ ज्यादा है। भाई देखो सेकंड के कंपैरिजन में देखें तो फर्स्ट के अंदर सीओ की लेंथ, अब आप एक बार दोबारा से यहां देखें क्या है आपके पास, ये जो दोनों आयन है नेगेटिव आयन, इन दोनों नेगेटिव आयन में आप जानते हैं ये जो बॉन्ड है इस बॉन्ड को सिंगल कैरेक्टर मैक्सिमम मिलेगा यहाँ, क्योंकि बोथ साइड का रेजोनेंस, तो लेंथ ज्यादा अच्छी किसकी होनी चाहिए, सेकंड की, जबकि यहाँ पे तो वन साइड रेजोनेंस है तो इसलिए, अ, सिंगल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा नहीं आएगा। तो यहाँ सेकंड के कंपैरिजन में फर्स्ट में सीओ बॉन्ड लेंथ अधिक है, तो गलत स्टेटमेंट हो गया, ये अपने आंसर में नहीं आएगा। Both have only one more resonating structure, दोनों में केवल एक और अनुनादी संरचना होती है। नहीं भाई, इसमें तो आप इस नेगेटिव को यहाँ ले जाके यहाँ पे शिफ्ट करेंगे तो आपके पास एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आ जाएगी ये वाली, बस यही एक और है। बट यहाँ तो बेटा अगर आप इसको यहाँ लेके जाते हैं तो इसको यहाँ ले जाने का मतलब आपके पास रहेगा ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, और एक ऑप्शन आपके पास ये भी तो है, ये यहाँ जाता तो ये स्पेस रहता, यहाँ नेगेटिव ही रहे, ओ पे नेगेटिव और N H two plus double bond. तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो गया, दोनों में केवल एक नहीं होगा, इसमें दो स्ट्रक्चर है, उसमें वन है। नेक्स्ट, फर्स्ट तथा सेकंड दोनों ही अन्य अनुनादी संरचनाएं दर्शाई अनुनादी संरचना से अधिक स्थायी होती हैं। Other resonating structure of both one and two are more stable than the shown one. तो अगर अपन कहें तो अदर स्ट्रक्चर जो है more stable the shown one, तो यहाँ पे आपकी ये जो स्ट्रक्चर दिखाई गई है उनसे जो रिमेनिंग स्ट्रक्चर है वो ज्यादा स्टेबल है। देखो यहाँ पे कार्बन पे नेगेटिव था, यहाँ ओ पे नेगेटिव आ गया, कार्बन का नेगेटिव ओ पे चला गया और यहाँ पे नाइट्रोजन वाला ओ पे चला गया, तो ज्यादा बेटर है, डेंसिटी हायर ईएन पे जा रही है, तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है भाई। तो यहाँ फर्स्ट एंड फोर्थ, इसमें आपको दो ऑप्शन देने हैं, फर्स्ट फोर्थ दोनों आएंगे। Which equilibria lies considerably toward the right, कौन सी साम्यावस्था दाईं ओर अग्रसर हो। आपके सामने फोर एसिड बेस रिएक्शन है, यहां इसका कंसेप्ट ये है स्ट्रॉन्ग एसिड से आप वीक एसिड फॉर्म कर सकते हैं। तो कार्बोक्सिलिक एसिड ने अगर अमोनियम जनरेट किया तो पॉसिबल है, अप्रोक्स पीके कार्बोक्सिलिक का फाइव आता है, अप्रोक्स इसका पीके टेन होता है, तो पीके फाइव है, इसका मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड है, वीक एसिड को जनरेट कर रहा है, बिल्कुल राइट साइड में इक्विलिब्रियम शिफ्ट हो सकता है। कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलेट की रिएक्शन वाटर से करवाई और वो कार्बोक्सिलिक में कन्वर्ट हो गया, मतलब वाटर ने कन्वर्ट किया किसको, कार्बोक्सिलिक को, तो वाटर जो होता है उसका पीके अप्रोक्स सिक्सटीन आता है, तो weak acid strong acid form नहीं कर पाता, ये अपने आंसर में नहीं है। फिर अमोनियम, इसका अप्रोक्स फिनॉल के इक्वल होता है, अप्रोक्स टेन होता है पीके। अमोनियम आयन ने यहाँ पे क्या बना दिया, अमोनिया, तो यहाँ पे, ये अपन कहें तो अमोनियम से वाटर, वाटर का सिक्सटीन होता है, इसका क्या होता है टेन, तो स्ट्रॉन्ग एसिड ने वीक एसिड जनरेट किया, ऐसा भी पॉसिबल है, ये भी हो पाएगा।
यहाँ जाओगे HCN, तो यहाँ स्ट्रॉन्ग एसिड HCN ने वीक एसिड H2O को जनरेट किया है। तो यहाँ ये तीन प्रोसेस पॉसिबल हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड कार्बोक्सिलिक ने वीक एसिड अमोनियम बनाया, स्ट्रॉन्ग एसिड अमोनियम ने वीक एसिड वाटर को जनरेट किया, स्ट्रॉन्ग एसिड HCN ने वीक एसिड H2O को फॉर्म किया। यहाँ ये पॉसिबल नहीं है कि वाटर कार्बोक्सिलिक को जनरेट करे, ये अपन कहें तो पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ आंसर आ जाएगा 1 3 4। नेक्स्ट देखिए इसके बाद कंसीडर द फॉलोइंग कार्बोकेटायन। ये जो कार्बोकेटायन गिवन है इनको देखिए, इनमें देखिए करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन कार्बोकेटायन दिए हैं। All of these carbocations are also stabilized by hyperconjugation effect. ये जो कार्बोकेटायन है इसको बोथ साइड से हाइपर कॉन्जुगेशन मिल रहा है, इस कार्बोकेटायन को भी थ्री एच का हाइपर कॉन्जुगेशन मिल रहा है, इसके लिए भी बिल्कुल पॉसिबल है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। Inductive effect have only stabilizing, stabilizing effect of all the above carbocation. जो भी कार्बोकेटायन गिवन है उनमें प्रेरण प्रभाव जो है सभी कार्बो कार्बोधनायनों पर स्थायीकरण प्रभाव डालता है। केवल ये इस वर्ड पे ध्यान दें, inductive effect have only, single inductive effect से आपका कार्बोकेटायन स्टेबल हो रहा है क्या? नहीं भाई, हाइपर कॉन्जुगेशन की बात अपन ने कर ली है, लास्ट वाले में तो रेजोनेंस भी है, इसमें भी रेजोनेंस भी है, तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है। Resonance effect is stabilize only to second and third. अनुनाद प्रभाव केवल सेकंड तथा थर्ड का स्थायी स्थायीकरण करता है, बिल्कुल ठीक बात है। फर्स्ट वाले में रेजोनेंस नहीं हो रहा, हाइपर कॉन्जुगेशन हो रहा है, सेकंड थर्ड में रेजोनेंस हो रहा है, ये स्टेटमेंट सही है। Third is the most stabilize among above carbocation, उपरोक्त धनायनों में से थर्ड सबसे ज्यादा स्थायी है, बिल्कुल सही। ये जब लोन पेयर यहाँ पर रेजोनेंस करेगा तो ऑक्टेट कंप्लीशन वाली फेज आएगी, जबकि सेकंड में ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो आंसर आपका है फोर्थ भी रहेगा। करेक्ट स्टेटमेंट बताना है तो 1 3 4 आएगा। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद अगले क्वेश्चन में क्या है, in which of the following pair the first one is more stable than the second. First वाला जो है वो सेकंड वाले से मोर स्टेबल हो, तो पहले वाले में आपको बेंजिल कार्बोकेटायन दिया है, फिर एलाइल दिया है, नो डाउट पहले वाला अच्छा है क्योंकि उसमें बेंजीन के 3 पाई का रेजोनेंस है। नेक्स्ट वाले में देखें ये इथाइल कार्बोकेटायन है, ये विनाइल है, ये अच्छा होगा क्योंकि हायर ई एन पे प्लस अच्छा नहीं होता है। नेक्स्ट अपन कहें इसमें फर्स्ट और सेकंड वाले में से सेकंड अच्छा होगा, सेकंड इसलिए अच्छा होगा क्योंकि यहाँ पे रेजोनेंस है, इस प्लस का इस पाई से रेजोनेंस नहीं।
यहाँ कहें तो इस फर्स्ट और सेकंड वाले में से सेकंड ज्यादा बेटर है क्योंकि नाइट्रोजन का लोन पेयर इसे क्या करेगा, ऑक्टेट कंप्लीशन वाला रेजोनेंस कराएगा, जबकि यहाँ ऐसा पॉसिबल नहीं। तो आपको तो क्या बताना है, in which of the following pair first one is more stable than second. First ज्यादा बेटर हो तो इसलिए आपको आंसर फर्स्ट लेना चाहिए और एक आपको आंसर सेकंड लेना चाहिए, थर्ड फोर्थ नहीं ले सकते, वन एंड टू ये दोनों आने हैं इसमें। नेक्स्ट देखिए इसके बाद, in which of the following pair the first molecule has longer indicated bond length than the second molecule. भाई यहाँ पे ये बॉन्ड इंडिकेट किए गए हैं, उन इंडिकेटेड बॉन्ड में अपन कहें तो फर्स्ट मॉलिक्यूल के लिए बॉन्ड की लेंथ जो है वो लॉन्ग होनी चाहिए as compare bond length of second molecule. तो फर्स्ट वाले की ग्रेटर आए, देखो इस बॉन्ड लेंथ को अफेक्ट करेगा हाइपर कॉन्जुगेशन, और हाइपर कॉन्जुगेशन होगा अल्फा एच से। तो यहाँ पे अल्फा एच का नंबर है one two three four, three ये वाले और टू ये वाले, टोटल आपके पास आगे टू फोर सिक्स और थ्री नाइन अल्फा एच। और यहाँ पे अपन कहें टू फोर और टू सिक्स, अल्फा एच ही सिक्स है, तो इसलिए फर्स्ट वाले में नौ नाइन अल्फा एच है, तो बॉन्ड में सिंगल करेक्टर ज्यादा रहेगा, लॉन्गर रहेगा ये वाला बॉन्ड। यहाँ जाओगे पाई पाई का रेजोनेंस है जो बॉन्ड को सिंगल करेगा, और यहाँ पे इसको सिंगल करने में नाइट्रो का रेजोनेंस है, और नाइट्रो का रेजोनेंस आपको मालूम है डोमिनेटिंग रेजोनेंस होगा। यहाँ वैसे कोई अपन कहें तो ईएन का कोई गैप तो है नहीं, ये तो बोले तो एक नेचुरल रेजोनेंस। यहाँ पे एक विड्रॉविंग प्रॉपर आपने माइनस एम ग्रुप लगा दिया तो इसकी जो मूव करने की टेंडेंसी रहेगी वो ज्यादा रहेगी, तो इसलिए लेंथ किसकी अच्छी होगी, सेकंड वाले की, क्योंकि ये वाला बॉन्ड सिंगल में ज्यादा रहेगा। फिर अपन यहाँ जाएं तो इस बॉन्ड के लिए सिंगल करने के लिए नाइट्रोजन का लोन पेयर काम करेगा, इसको सिंगल करने में अपन कहें तो ऑक्सीजन का लोन पेयर काम करेगा। तो आप जानते हैं नाइट्रोजन का प्लस एम ज्यादा ग्रेटर होता है, तो इसलिए फर्स्ट अच्छा हो गया। यहाँ गए तो आपको मालूम है इन दोनों मिथाइल की वजह से ये जो नाइट्रोजन है ये रोटेट करके कौन सा इफेक्ट लगाएगा, एस आई आर। तो यहाँ रेजोनेंस नहीं होने से बॉन्ड परमानेंट कैसा होगा, सिंगल बॉन्ड करेक्टर वाला डोमिनेंसी इसमें रहेगी। जबकि यहाँ, यहाँ भी एस आई आर लगेगा, लेकिन दोनों एस आई आर में अपन कहें एस आई आर ग्रेटर कहाँ है, इस साइड, इस वाले में एस आई आर ज्यादा है। क्यों? क्योंकि आपने यहां भी एक ग्रुप लगाया, तो यहां अपन देखें तो दो ग्रुप है, एस आई आर ज्यादा डोमिनेट है, यहाँ वन है तो कम डोमिनेट है, इसलिए ये Best रहा। बॉन्ड लेंथ इसकी अच्छी आएगी, इसमें इसकी अच्छी आएगी, इन दोनों में से कहें तो फर्स्ट वाले की, इन दोनों में से कहें तो फर्स्ट वाले की। तो आपको वही बताना है जहां प्रथम अणु की बंध लंबाई द्वितीय अणु की तुलना में अधिक हो, तो इसलिए आपको देना है वन थ्री फोर। नेक्स्ट देखिए भाई, In which of the following base are written in increasing order of basic strength. Basic strength के इंक्रीजिंग ऑर्डर में सेट करना है। ये आपके पास लोन पेयर वाला, अ, इथाइलामाइन है, यहाँ तो लोन पेयर प्रेजेंट ही नहीं है, यहाँ नेगेटिव चार्ज है, तो ये कैसे करेक्ट हो सकता है भाई। यहाँ पे अपन कहें तो बेसिक बिहेवियर शो करने के लिए लोन पेयर नहीं है और इससे पीछे अपन ने ये दे दिया, तो ये रॉन्ग है। यहाँ जाओगे मेथोक्सी, फिर नेक्स्ट अपन कहें तो अमाइन का कंजुगेट, ये एल्केन का कंजुगेट, बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि एसिडिक बिहेवियर का उल्टा होता है। ये एथेनॉल का कॉन्जुगेट है, ये मेथेन अमाइन का है, ये एल्केन का है। तो अगर आप एसिडिक बिहेवियर लगाते तो इस ऑर्डर में था, उनके कॉन्जुगेट का बेसिक बिहेवियर ये चलेगा। नेक्स्ट कहें इन तीनों में तो यहाँ पे ये गड़बड़ है भाई, इसको यहाँ लेना चाहिए था, बोले तो sp कार्बन पे नेगेटिव, sp3 पे, फिर sp2 पे, फिर sp पे, ऐसा लेना था, इसलिए ये रॉन्ग हो गया। यहाँ जाएं अपन तो <clears throat> कार्बन पे नेगेटिव है, ओ पे नेगेटिव है, कार्बोक्सिलेट पे नेगेटिव है, ओ के नेगेटिव से, और ये एक्चुअल में क्या है, एसिडिक बिहेवियर देख लो आप, कार्बोक्सिलिक एसिड पैरानाइट्रो वाला ज्यादा बेटर एसिड है, फिर बेंजोइक आता है, फिर फिनोल आता है, फिर उसके बाद टोलुइन आता है, तो उसका अपोजिट लोगे तो बेसिक का ऑर्डर आएगा, तो यहाँ आंसर रहेगा टू फोर। नेक्स्ट देखें इसके बाद, which of the following are aromatic in character, कौन से वाला एरोमेटिक है? पहले वाले में बेटा two O two four pi का कॉन्जुगेशन है, साइक्लिक प्लेनर रेजोनेंस, और कहें तो four N plus two delocalise pi electron होने चाहिए, तो फोर पाई नहीं फोर एट वाला एंटी एरोमेटिक होता है, ये अपने आंसर में नहीं आएगा, अपने को बताना है एरोमेटिक। ये एरोमेटिक है क्योंकि यहाँ टू टू और सिक्स, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट है, और सिक्स वाला तो क्या होता है, एरोमेटिक होता है। यहाँ पे टू पाई का है तो बिल्कुल ये भी एरोमेटिक है। यहाँ अपन कहें तो टू पाई का, सॉरी सिक्स पाई का है, two four six, six pi electron का होने की वजह से ये भी कैसा होगा, एरोमेटिक। तो फोर है, थ्री है, टू है, इजी क्वेश्चन है। हाँ जी, नेक्स्ट देखिए इसके बाद question number eight, the correct order the statements for histidine. Histidine के बारे में सही स्टेटमेंट बताना है। ये आपको हिस्टिडीन की स्ट्रक्चर दी है। हिस्टिडीन अपन कहें तो एक एमिनो एसिड है, बेसिक एमिनो एसिड, जो प्रोटीन के लिए अपन कहें तो मोनोमेरिक यूनिट होती है। उस मोनोमेरिक यूनिट हिस्टिडीन की स्ट्रक्चर लेके उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट है, देखिए। Q greater P basic nature, basic strength में ये जो Q है ये ज्यादा बेटर है किससे, आ, P से, तो P लोकेशन ये वाली। तो देखो दोनों में क्या डिफरेंस है। इस नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है यहाँ पे अपन कहें तो इसके साथ ये विड्रॉवर कार्बोक्सी ग्रुप अवेलेबल है, जबकि ये जो Q दिया है यहाँ पे ये जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है इससे रेजोनेंस करता हुआ इसकी डेंसिटी इंक्रीज करेगा, तो गुआनिडीन पैटर्न बन जाएगा ही। और अगर ऐसा है तो बिल्कुल Q वाला ज्यादा बेटर है, सही स्टेटमेंट है। R ग्रेटर है P से बेसिक बिहेवियर में, आर और पी में कंपैरिजन करें तो ये आर और ये पी, भाई आर वाला जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है वो तो रेजोनेंस में बिजी है, जबकि यहाँ के नाइट्रोजन के लोन पेयर के पास रेजोनेंस जैसा कुछ नहीं है, तो आर ग्रेटर नहीं होगा, तो ये अपने कहें तो रॉन्ग स्टेटमेंट है। Histidine has six pi electron delocalised in ring, बिल्कुल आप इस रिंग को देख लीजिए, इस रिंग में कितने इलेक्ट्रॉनों का डीलोकलाइजेशन है, टू का, फोर का, सिक्स का, तो ये स्टेटमेंट तो सही है। All stereoisomers of histidine have same P K one value, histidine के सभी त्रिविम समावेश के लिए पी के वन का मान समान है। भाई आ, आप अगर उसका पी के वन निकालें तो सबके लिए सेम आएगा। इसके आइसोमेरिक फॉर्म क्या है, ये कायरल सेंटर है, आप उसका डेक्स्ट्रो फॉर्म ले लें, लेवो फॉर्म ले लें, यहाँ ये एन एच टू या कार्बोक्सी को वेज डैश अगर आप शो करते हैं तो दो फॉर्म बनेंगी कायरल सेंटर पे, तो किसी भी फॉर्म में जाएं तो पी के वन पे क्या डिफरेंस आएगा, वो तो सेम आएगा। उसके स्टीरियो से अपन कहें तो पी के वन जो है उसका वैल्यू क्यों चेंज होगा, तो यहाँ अपन कहें तो फोर्थ भी आएगा, वन थ्री फोर। हाँ जी बच्चों, next, which of the following order are correct regarding stability. Stability के रेस्पेक्ट में अपन कहें तो क्या बेटर है, ये साइक्लोडेकिन है, साइक्लोडेकिन है, साइक्लोडेकिन में ट्रांस और सिस में से सिस बेटर बताया है, ठीक है, क्योंकि एट नाइन टेन वाली साइक्लोएल्कीन में ट्रांस फॉर्म जो है एट से पहले तो जी स्टार्ट नहीं होती और टेन तक का जो मेंबर होता है वहां तक अपन कहें तो सिस फॉर्म ज्यादा बेटर होती है ट्रांस से, ये ठीक है। यहाँ पे अपन कहें फर्स्ट और सेकंड में से फर्स्ट को बेटर बता रहा है, गलत बता रहा है, क्योंकि ब्रिज हेड के ऊपर आप एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन ले रहे हैं तो अनस्टेबल होगा, ये रॉन्ग है। इन दोनों में से फर्स्ट वाले को अच्छा बता रहा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप जानते हैं एसिमेट्रिक इन है और इसके एच जब हाइपर कॉन्जुगेशन करेंगे तो कौन सा एनायन बनाएंगे, वन डिग्री, जबकि यहाँ वाले एच से अगर आप कभी भी हाइपर कॉन्जुगेशन कराओगे तो एनायन कौन सा होगा, टू डिग्री, तो यहाँ पे ये ठीक है। इस वाले में जाएं अपन, एक सिस इन है, एक ट्रांस इन है, और आप सिस को बेटर बता रहे हो, नहीं, यहाँ वन थ्री आएगा। फिर इसके बाद कहें अपन which of the following represent pair of resonating structure, कौन सा अनुनाद संरचना युग्म को निरूपित करता है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को बताता है। भाई यहाँ पे ये नाइट्रो ग्रुप अटैच है एथीन पे, तो इसमें अपन कहें तो ये बॉन्ड शिफ्ट करके अगर आप NO2 होता है क्या, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, यहाँ N है, ये NO2 होता है, ठीक। इस बॉन्ड को आप यहाँ शिफ्ट करके यहाँ लेके जा रहे हैं तो बिल्कुल यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये ये इसके लिए रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो सकती है, ठीक है, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इन दोनों में कहें तो रेजोनेंस रिलेशन है क्या, बिल्कुल यहाँ अपन कहें इसको शिफ्ट कर दिया इसने, यहाँ ट्रिपल बना दिया और यहाँ इस बॉन्ड की ओपनिंग कर दी इस पे, तो नेगेटिव चार्ज आ गया, बिल्कुल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। यहाँ पे प्लस है, ये वाला लोन पेयर यहाँ डालोगे तो प्लस किस पे आ जाएगा, इस ओ पे, क्योंकि ओ पे वैसे लोन पेयर कितने होते हैं, टू होते हैं, तो एक बाद में शो कर रहा है, तो यहाँ पे ये भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है।
ये अगर अपन कहें इन दोनों में रेजोनेंस का रिलेशन नहीं है, क्योंकि रेजोनेंस में एटम को मूव नहीं करना होता, एटम की लोकेशन वही रहनी चाहिए। ये नाइट्रो को मैंने ओपन किया है, कोई एटम चेंज नहीं किया। यहाँ पे भी सारे एटम फिक्स हैं, इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं। यहाँ तो आपने क्या किया, इस बॉन्ड को शिफ्ट करके इस H को यहाँ लेके गए हो, तभी ये सी एच थ्री में कन्वर्ट हुआ, तो ये अपने आंसर में नहीं आएगा। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, considering, considering the following value of pK, which reaction will proceed significantly in right direction? PK के निम्न मानों पर विचार करिए, कौन सी अभिक्रिया मुख्यतः दाईं ओर संपन्न होगी, मतलब राइट साइड में शिफ्ट करने वाली। चार रिएक्शन है, ऐसा पहले भी एक क्वेश्चन आया है, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को प्रिपेयर करता है, यहाँ कुछ वैल्यू भी दिए हैं। देखो अमोनिया का 35, वाटर का 16, एसिड का 5, अमोनियम का 10, फिनॉल का 10। तो देखो कार्बोक्सिलिक जो है उसने अमोनियम जनरेट किया, बिल्कुल चलता है, कार्बोक्सिलिक 5 वाला है और अमोनियम 10 वाला है, तो स्ट्रॉन्ग कौन सा हुआ, ये जो वैल्यू दिए हैं आपको पीके के वैल्यू, ये वैल्यू जो है वो सारे किसके हैं, पीके के। और बोले तो एसिडिक स्ट्रेंथ जो होती है पीके के इनवर्स होती है, पीके का वैल्यू जितना स्मॉल होता है उतना स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। तो 5 पीके वाले ने 10 पीके वाले को बनाया, तो इसका मतलब ये पॉसिबल है राइट डायरेक्शन में। और यहाँ अगर अपन कहें तो NH3 और H2O, तो NH3 का कितना 35 और N, अ, अमोनिया, सॉरी वाटर का कितना 16, 35 वाला 16 वाले को बनाए नहीं चलेगा, ये रिएक्शन नहीं हो पाएगी। यहाँ अपन कहें 5 वाले ने जनरेट किया 16 वाले को, ये पॉसिबल है। यहाँ अपन कहें 10 वाले ने जनरेट किया 16 वाले को, ये भी पॉसिबल है। तो ये तीन रिएक्शन पॉसिबल है। यहाँ डाटा भी गिवन थे, तो यहाँ थ्योरी मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ क्या है। स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को बनाएगा, पीके जिसका कम है वो हायर पीके वाले को जनरेट कर सकता है। Which of the following would rearrange to more stable form? More stable form में रीअरेंज हो पाए, ये 2 डिग्री कार्बोकेटायन है, यहाँ से H लेके 3 डिग्री हो जाएगा, बिल्कुल रीअरेंज हो जाएगा। ये 1 डिग्री कार्बोकेटायन है, यहाँ से H लेकर के 2 डिग्री में हो जाएगा कन्वर्ट। यहाँ वाले में अपन कहें तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर आप इस वन डिग-, इस 2 डिग्री को यहाँ से H दिलाते हैं तो इससे इसका डांसिंग रेजोनेंस जो है वो पॉसिबल नहीं होगा फिर, या इसका रिंग का साइज भी इंक्रीज करते हो तो भी वहाँ अपन कहें तो डांसिंग रेजोनेंस नहीं हो पाएगा, तो ये रीअरेंजमेंट में बिलीव नहीं करेगा। और यहाँ पे अपन कहें तो इस 1 डिग्री को आप किसमें कन्वर्ट कर दें, 3 डिग्री में, ये पॉसिबल है। तो 1 2 4 में पॉसिबल है कि आप रीअरेंजमेंट करवाइए उसमें।
नेक्स्ट इसके बाद देखिए, which of the following are electrophiles. B F three electrophile है, बिल्कुल बोरॉन का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। सी सी एल टू कार्बन में सिक्स इलेक्ट्रॉन है, एन ओ प्लस भी इलेक्ट्रोफाइल है, आई नेगेटिव नहीं, एक्स नेगेटिव जो होते हैं वो न्यूक्लियोफाइल होते हैं। कौन इलेक्ट्रो, आ, कौन इलेक्ट्रॉन से नहीं है, तो इसका मतलब आपने को आंसर देना है वन टू थ्री। नेक्स्ट देखें इसके बाद, which of the following compound will not show steric inhibition of resonance. S I R किसमें नहीं होता? देखो एस आई आर के लिए कोई बल्कि ग्रुप होना चाहिए, जैसे ये ग्रुप है, ये ग्रुप हुआ, टर्शरी ब्यूटिल ग्रुप हुआ, उसकी ऑर्थो पे कोई ग्रुप हो, तो यहाँ पे अपन देखें तो दोनों की ऑर्थो वैकेंट है, तो आप यहाँ एस आई आर की बात नहीं करेंगे। और इसने यही कहा है एस आई आर नहीं होना चाहिए, तो आपका पहला ऑप्शन आएगा। दूसरे वाले में तो बेटा इन इस वाले ग्रुप को ये दोनों अफेक्ट करेंगे, ये रोटेट करेगा, रोटेशन को क्या कहेंगे एस आई आर, जिससे इसका जो रेजोनेंस है वो यहाँ पे नहीं हो पाएगा। Steric inhibition of resonance, crowd की वजह से रेजोनेंस बाउंड हो जाना, तो यहाँ पे पॉसिबल है एस आई आर, यहाँ भी पॉसिबल है एस आई आर, यहाँ पॉसिबल नहीं है। वजह उसकी क्योंकि ये रहा ग्रुप और ऑर्थो पे कुछ नहीं लगाया, अगर ये ग्रुप है तो बीच में कोई एस आई आर शो करने वाला ग्रुप ही नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ भी एस आई आर नहीं होगा, फर्स्ट फोर में एस आई आर नहीं है। नेक्स्ट देखें इसके बाद जी, which of the following have larger CO bond length than CO bond length of acetone. Acetone से CO bond length larger हो, तो भाई यहाँ पे कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड लेंथ इंक्रीज होने का रीजन है एरोमेटिसिटी गेन करने के लिए पोलैरिटी जनरेट होती है, रेजोनेंस होता है सर। यहाँ कहें तो ये पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि बॉन्ड ओपनिंग से एंटी एरोमेटिसिटी आती है, तो ये ऐसा नहीं करेगा। यहाँ अपन कहें तो यहाँ एक अल्फा एच है, यहाँ एक अल्फा एच है, लेकिन हम इस अल्फा एच से इसमें करवाएंगे इनोलाइजेशन, टोटोमेरिज्म, इसलिए कार्बन ऑक्सीजन के बॉन्ड में कौन सा कैरेक्टर आ जाएगा, सिंगल बॉन्ड, मतलब इनोल फॉर्म में वो ज्यादा एग्जिस्ट करेगा। एग्जिस्ट करने के पीछे रीजन क्या है, यहाँ अपन कहें तो ये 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 जो मॉलिक्यूल है इसका अगर इनोल बनाते हैं अपन, ये भी इनोलाइजेशन करता है, इनोलाइजेशन करता है इस तरह से, लेकिन इस मोनोकीटो इनोल से ज्यादा बेटर इनोल ये है क्योंकि इसमें रेजोनेंस है। एज यूजुअल यहाँ भी जाएं तो इस एच को भी अगर आप इनोल में कन्वर्ट करते हैं तो ये जो इनोल बनेगा इसके पास भी क्या ऑप्शन है, लोन पेयर पाई का रेजोनेंस भी है और साथ में अपन कहें तो अल्फा एच कितने हैं इनोल में फोर, इसके अल्फा एच कितने हैं थ्री, तो फोर्थ में, थर्ड में और फर्स्ट में डबल बॉन्ड के सिंगल होने का चांस बेटर है एज कंपेयर सेकंड। तो यहाँ पे, और अगर अपन इस एसीटोन के लिए देखते हैं तो उसके कंपैरिजन में कहें तो one two one three four वो लोकेशन है जहां पे पॉसिबल होगा कि बॉन्ड की लेंथ इंक्रीज हो।
नेक्स्ट देखिए बेटा, इसके बाद which of the following compounds are more basic than given molecule. ये मॉलिक्यूल गिवन है जिसका नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में बिजी है, तो इससे कंपैरिजन में मोर बेसिक फर्स्ट वाला बिल्कुल है क्योंकि लोन पेयर रेजोनेंस नहीं कर रहा। सेकंड वाला भी है क्योंकि यहाँ नाइट्रोजन का लोन पेयर डेंसिटी बढ़ा के गुआनिडीन सिस्टम बना रहा है। यहाँ वाला नाइट्रोजन का लोन पेयर नहीं, ये नहीं लेना है। एमाइड अमाइन से अपन कहें तो वीक होता है क्योंकि यहाँ डोमिनेटिंग सीओ का माइनस एम इफेक्ट लगता है। यहाँ का नाइट्रोजन का लोन पेयर भी रेजोनेंस में बिजी है, बट लोन रेजोनेंस कितने का है, वन पाई का, यहाँ कितने का है, थ्री पाई का, तो इसलिए ये भी क्या होगा, मोर बेसिक होगा। तो वन टू फोर आंसर आएगा इसमें। नेक्स्ट कहें, हाँ तो बच्चों इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं, which of the following alkene have lower value of heat of hydrogenation than the given molecule. ये मॉलिक्यूल है, इसके कंपैरिजन में HOH का हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन का वैल्यू जो है वो लोअर होना चाहिए, कम होना चाहिए। तो देखो हाइट ऑफ हाइड्रोजिनेशन जो है वो स्टेबिलिटी के इनवर्स प्रोपोर्शनल होगा, या फिर हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन का दूसरा एक फार्मूला होता है more pi more heat of hydrogenation. तो यहाँ पाई का नंबर तो सभी मॉलिक्यूल में सेम है, तो वो फार्मूला तो अप्लाई होगा नहीं, ये फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें भी एक कंडीशन है, आफ्टर हाइड्रोजिनेशन प्रोडक्ट जो है वो सेम आना चाहिए। तो देखो बेटा यहाँ पे जो भी मॉलिक्यूल है, यहाँ अगर मैं इनका हाइड्रोजिनेशन करूं तो आफ्टर हाइड्रोजिनेशन जो प्रोडक्ट होगा सब में ऐसे वाला होगा, आइसोप्रोपाइल साइक्लोहेक्सेन। सब केस में आप पाई बॉन्ड रिमूव करके देख ले तो इसका मतलब ये वाला रिलेशन इनके लिए एप्लीकेबल है। अब बात आती है कि अपने को अगर स्टेबिलिटी मालूम है तो उसका अपोजिट हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन है। तो आपका जो गिवन मॉलिक्यूल है उसमें अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं इनके लिए, तो यहाँ स्टेबल करने के लिए वन टू थ्री फोर और फाइव, टोटल अल्फा एच का नंबर कितना आ रहा है जो इसे स्टेबल कर सकते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन दे सकते हैं, फाइव है, क्योंकि इनकी स्टेबिलिटी आप हाइपर कॉन्जुगेशन से देख सकते हैं। अब वही अगर अपन इस सीन में देखें तो आपके पास अल्फा एच का नंबर आ रहा है टेन, थ्री थ्री सिक्स और टू यहां टू यहां, तो टोटल हो गए टेन। यहां पे इस सीन के लिए अगर चेक करें तो थ्री और वन टोटल अल्फा एच हो गए फोर। इस सीन के लिए अगर आप चेक करते हैं तो टू टू फोर और वन फाइव, और यहां इस सीन के लिए चेक करते हैं तो टू यहां पे और वन यहां पे अल्फा एच हो गए कितने, थ्री। तो उसने अपने को क्वेश्चन क्या दिया है, which of the following alkene have lower value of heat of hydrogenation. Heat of hydrogenation का वैल्यू अपन कहें तो स्टेबिलिटी पे डिपेंड करता है। स्टेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको देखना है, इससे जो स्टेबल यहां पे अपन कहें इसके कंपैरिजन में जिसकी स्टेबिलिटी मोर होगी उसका HOH कम होगा, क्योंकि हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन कब कम होता है, दोनों में इनवर्स रिलेशन होता है। तो आपको देखना यह है कि जिस ईन के पास अल्फा एच का नंबर फाइव से ग्रेटर हो, तो फाइव से ग्रेटर फोर नहीं है, फाइव नहीं है, थ्री नहीं है, तो ये तीनों आपके आंसर नहीं है। आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। लॉजिक उसका, क्योंकि वो एज कंपेयर इस इन से अपन कहें तो स्टेबल ज्यादा है, तो स्टेबल ज्यादा है तो स्टेबल ज्यादा होने का मतलब उसमें हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्या होगा, कम होगा। यही कह रहा है हाइड्रोजन की उष्मा दिए गए अणु से कम हो, यही बताना था आपको। तो आंसर इसमें आएगा फर्स्ट आंसर। क्लियर है? हाँ, तो बच्चों यहां से आपका नया सेक्शन स्टार्ट हो जाता है, सेक्शन सी पेपर में। तो टेन क्वेश्चन इसमें गिवन है। टेन क्वेश्चन में अपन कहें न्यूमेरिकल वैल्यू के आंसर रहेंगे, जिसकी रेंज आपकी रहेगी ये, मतलब आपका जो आंसर आ रहा है वो आप इस रेंज में शो करेंगे। और यहाँ पे अपन कहें तो फोर मार्क्स करेक्ट होने पे हैं, और अगर वो आपका इनकरेक्ट है तो माइनस वन। क्लियर? तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है, how many of the following have at least one resonating structure in which all the atoms have completed valence shell. तो आपको ये जो गिवन स्ट्रक्चर नाइन स्ट्रक्चर दी हुई है, आपको ये देखना है कि ड्यूरिंग रेजोनेंस कहां पे एक ऐसी एक स्ट्रक्चर ऐसी पॉसिबल है जहां अपन कहें तो completed valence shell, outer shell जो है उसका कंप्लीट हो जाए, ऐसे वाली स्ट्रक्चर अपने को देखनी है। अनुनादी संरचना में सभी परमाणु में संयोजी कोश पूर्ण हो, ये देखना है। देखो भाई, अगर मैं फर्स्ट स्ट्रक्चर में देखूं तो ऐसा पॉसिबल है, अभी इस कार्बन का आउटर शेल कंप्लीट नहीं है, लेकिन अगर इसका ये नेबर इसको यहां से पाई बॉन्ड शिफ्ट करेगा और उसके बाद ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर शिफ्ट करेगा तो पॉजिटिव ट्रांसफर होके ओ पे चला जाएगा, लेकिन कार्बन का जो ऑक्टेट है, आउटर शेल है, वो कंप्लीट हो जाएगा, तो ये अपने आंसर में आएगा। इसमें जाइए आप तो यहां तक तो आप रेजोनेंस कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है जो ये सी एच ओ ग्रुप है, इस सी एच ओ ग्रुप में ये माइनस एम का ग्रुप है, तो यहां से ये वाली परमिशन हमें नहीं है कि हम इलेक्ट्रॉन ले लें, तो पॉसिबल नहीं होगा, तो ये अपने आंसर में नहीं आएगा। अब इसमें देखें तो क्या है, ये बॉन्ड अगर आप इस पॉजिटिव को शिफ्ट करते हो तो फिर नाइट्रोजन का लोन पेयर दे दीजिए, नाइट्रोजन पे प्लस आ जाएगा, लेकिन उसमें भी अपन कहें तो आउटर शेल कार्बन का भी कंप्लीट रहेगा, नाइट्रोजन के पास भी कंप्लीट रहेगा, तो ये आपके आंसर में आएगा। यही क्वेश्चन है। फिर फोर्थ वाले में वही प्रॉब्लम है जो सेकंड में है, आपका ये जो ग्रुप माइनस एम था बिल्कुल वैसे ही ये ग्रुप माइनस एम है, तो यहां से इलेक्ट्रॉन का फ्लो यहां नहीं होना है, तो कोई एक एटम, जैसे आप इस बॉन्ड को मूव भी कर देंगे तो इसका आउटर शेल कंप्लीट कर देंगे तो यहां वाला इनकम्प्लीट हो जाएगा, आप इस बॉन्ड को फिर मूव कर देंगे तो यहां इनकम्प्लीशन आ जाएगा, तो कंप्लीशन आने का चांस यहां नहीं होगा, अपने आंसर में नहीं आएगा। फिफ्थ आएगा, क्यों? आप इस बॉन्ड को यहां मूव करें, फिर आप इस बॉन्ड को यहां मूव करें, ये लोन पेयर यहां लेके जाएं, नाइट्रोजन का नाइट्रोजन पे प्लस आएगा, लेकिन बॉन्डिंग फोर रहेगी, आउटर शेल उसका भी कंप्लीट रहेगा, कार्बन का भी कंप्लीट हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही बोरॉन, बोरॉन का आउटर शेल कंप्लीट नहीं है, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, ये नेगेटिव को यहां से मूव करो, ये यहां ले जाओ, तो ये लो कार्बन की बॉन्डिंग भी कंप्लीट, बोरॉन की भी कंप्लीट, आउटर शेल कंप्लीशन में आ जाएगा, तो ये अपने आंसर में रहेगा।
ये आपके पास जो प्लस है यहाँ तो इसका नेबर ऑक्सीजन है, इसको अगर इस तरह से इलेक्ट्रॉन देता है तो बिल्कुल कार्बन का आउटर शेल कंप्लीशन में चला जाएगा, तो ये भी अपने को आंसर में लेना है। यहाँ जाएं तो प्रॉब्लम वही है, ये माइनस एम है, बस यही चेक करना था, इसको छोड़ना होगा। यहाँ से आप ये इलेक्ट्रॉन तो ले सकते हो, उसके बाद मूवमेंट नहीं करा पाओगे। यहाँ पे भी ये बॉन्ड तो अपन शिफ्ट कर लेंगे, लेकिन यहाँ वाला ये बॉन्ड शिफ्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये ये जो बॉन्ड बना हुआ है इसका नेचर क्या है, नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर देकर के एक बॉन्डिंग की है, तो इसमें ये ऑप्शन नहीं है, बॉन्ड यहीं ओपन होगा, तो इसलिए इसको भी नहीं लेना है। तो अपने पास ओवरऑल आंसर में क्या लेना है अपने को, वन टू थ्री फोर और फाइव। ये आपके फाइव ऐसे स्पीसी हैं, मॉलिक्यूल हैं जिनमें ऐसा पॉसिबल है। तो आपको आंसर देना होगा किस रेंज में, zero five point zero zero range के अकॉर्डिंग अगर आप आंसर बताओगे तो ये आंसर आएगा। क्लियर है बेटा? चलिए, how many of the following are strongest acid than phenol? कितने फिनॉल की तुलना में प्रबल अम्ल है? ये फिनॉल ही है, लेकिन ये मिथाइल प्लस एच से उसका एसिडिक बिहेवियर डिक्रीज करेगा फिनॉल से। ये Cl माइनस आई से इंक्रीज करेगा तो ये अपने आंसर में आएगा। ये OH, भाई इसको अगर आप एसिडिक ग्रुप मानते हैं तो ये OH प्लस एम का रोल प्ले करेगा, इसलिए एसिडिक बिहेवियर डिक्रीज करेगा। ये मेटा लोकेशन पे होने की वजह से माइनस आई का काम करेगा तो एसिडिक बिहेवियर इंक्रीज होगा। नाइट्रो भी अपन कहें तो माइनस एम माइनस आई लगाएगा, हालांकि एच बॉन्डिंग होगी बट फिनॉल से फिर भी ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल का एसिडिक बिहेवियर अच्छा होगा। यहां जाएं अपन तो ये C S three acidic behaviour increase करने की बजाय डिक्रीज करेगा। ये मैथॉक्सी माइनस आई लगाएगा, बिल्कुल इंक्रीज करेगा। ये प्लस एम लगाएगा तो डिक्रीज करेगा। ये तो है ही अल्कोहल, अल्कोहल से फिनॉल से अच्छा होगा ही नहीं, और ये भी पूरा ग्रुप डोनर का काम करता है। तो फिनॉल से अच्छे एसिड वन टू थ्री और फोर, तो यहां आंसर आ जाएगा zero four point zero zero. Next देखें इसके बाद अपन, the carbocation below undergo favourable rearrangement, how many hyperconjugation structure exist in most stable carbocation obtained after rearrangement. जो नीचे दिया गया धनायन है इसको अनुकूल पुनर्संयोजन होता है, प्राप्त सर्वाधिक स्थायी कार्बोधनायन में कितनी अतियुग्मन संरचनाएं होंगी। आपके पास एक कैटायन है, उसमें आपको एक रीअरेंजमेंट कराना है जिसमें ये वाला इथाइल उठा के यहाँ रख दो, तो बोले तो यहाँ क्या बनेगा, ये पोजीशन आ जाएगी। ये दोनों मेथिल एज यूजुअल रहेंगे, यहाँ पे आ जाएगा एथिल और यहाँ पे आ जाएगा प्लस, क्योंकि रूल होता है more donor more migrator. Methyl और एथिल में से माइग्रेट कौन करेगा? एथिल। अब यहाँ पे ये जो प्लस है इसमें हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बतानी है बेटा। यहाँ पे तीन एच है जो हाइपर कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट करेंगे, यहाँ भी तीन एच है और पीछे एक एच, टोटल सेवन एच, इसलिए सेवन स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करनी है। तो zero seven point zero zero ये आंसर आ जाएगा। बस यहाँ पे ये देखना था, रीअरेंजमेंट आपको प्रॉपर कराना है। फिर देखें इसके बाद, how many of the following acid liberate CO2 from sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate के साथ अपन कहें तो CO2 मुक्त कौन करेगा? बिल्कुल सल्फोनिक कर लेगा, कार्बोक्सिलिक कर लेगा, ये नहीं कर सकता क्योंकि H2CO3 बनाना है, स्ट्रॉन्ग एसिड से वीक एसिड जनरेट हो सकता है। पिक्रिक एसिड में ऐसा होगा, एनिसोल होता है ये वाला, ये एनिसोल है और एनिसोल का एसिडिक बिहेवियर अपन कहें तो फिनॉल से भी कम होता है, ये भी नहीं ले पाओगे। एस्प्रिन अगर अपन कहें तो एस्प्रिन के अंदर कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है, इसलिए पॉसिबल है, टोलुइन में पॉसिबल नहीं है। तो वन टू थ्री और फोर, फोर मॉलिक्यूल ऐसे हैं जहां पे, तो आंसर आ जाएगा zero four point zero zero, ये आंसर आएगा। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, consider the following reaction sequence. ठीक है, रिएक्शन सीक्वेंस अपने सामने है। Find the total sum of different type of atom present in gases A, C and F. A, C, F, A gas, C gas और एफ गैस के अंदर अपन कहें टोटल वैरायटी ऑफ एटम कितने प्रेजेंट हैं, भिन्न परमाणुओं की संख्या का योग बताना है। देखो पहले ये बाइकार्बोनेट रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे, क्योंकि सब में से Best लोकेशन है सल्फोनिक एसिड, तो सबसे पहले उसने वन मोल को दिया है तो रिएक्ट करके यहाँ पे क्या बनाएगा, H, ये जो मॉलिक्यूल बनेगा वो क्या होगा, H2CO3, लेकिन CO3 कौन से वाला, 14 वाला, और ये ब्रेक होकर के जो गैस जनरेट करेगा वो CO2 14 वाली करेगा। क्लियर, ये होना है। फिर उसके बाद आपका जो मॉलिक्यूल है उस मॉलिक्यूल पे वन मोल सोडियम बाइकार्बोनेट और आएगा, तो ये बाइकार्बोनेट जाकर के इस H को, कार्बोक्सिलिक वाले H को लेके जाएगा और इससे जनरेट होगा H2CO3 normal वाला, 14 वाला नहीं, और उससे फिर जो गैस निकलेगी वो होगी CO2। ये वाली गैस है कौन सी, ए गैस, ये वाली गैस है कौन सी, सी गैस। फिर आपने NaOH से रिएक्शन करवाई, NaOH का OH किसको इंटरेक्ट करेगा, सल्फोनिक कार्बोक्सिलिक रिएक्ट हो गए, तो फिनॉल, अल्कोहल और एल्काइल में से ये जाएगा। हालांकि उसके बारे में यहाँ उसने कुछ पूछा भी नहीं, अपने को सीधा F पूछा है। तो F का मतलब जब आप सोडियम से रिएक्ट कराओगे तो दोनों में से ज्यादा बेटर एसिडिक ये है, तो सोडियम से क्या होता है, ये वाला H जो है वो हाइड्रोजन गैस फ्री करता है, यहाँ पे हाइड्रोजन हुई।
तो अब आपको यहाँ पे बताइए, एक आपके पास बना ए में आपके पास बना क्या, CO2 14 वाला, बी में आपके पास क्या बना CO2, और एफ में आपके पास क्या बना हाइड्रोजन। तो वैरायटी ऑफ एटम अगर अपन देखें तो एक कार्बन 14 वाला, एक कार्बन 12 वाला और एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन। टोटल एटम कितने हो गए, 4, कार्बन 14, कार्बन 12 और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। टोटल 4 टाइप के एटम आपके मॉलिक्यूल में है। तो इसलिए आपको यहाँ पे बताना क्या था, 404.00, ये आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए इसके बाद, which number of hydrogen will be having, uh, least bond energy with carbon in given below compound। कौन से नंबर के हाइड्रोजन की कार्बन के साथ सबसे कम बंध ऊर्जा है? देखो बॉन्ड एनर्जी देखने का वे होता है स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट देख लो, स्टेबिलिटी अगर इंक्रीज होती है तो बॉन्ड एनर्जी डिक्रीज होती है, मतलब स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट इनवर्स होगी किसके, बॉन्ड एनर्जी। तो आपके पास जो ये टारगेट एच है 1 2 3 4 5, आप इनको रिमूव करके देखिए कि कहां पे इंटरमीडिएट Best जनरेट हो रहा है, तो वही आपके पास क्या होगा, कम बंध ऊर्जा वाला या लीस्ट बॉन्ड एनर्जी वाला जो बॉन्ड होगा। तो देखो अगर आप इस एच को यहां से कट करते हैं तो ठीक है, 1 degree benzylic free radical generate हो रहा है। इसको अगर रिमूव करते हैं तो ये तो अनस्टेबल है, इसके लिए हाई एनर्जी चाहिएगी। यहाँ पे अपन कहें तो एलाइलिक है, यहां से अपन कहें तो ये बेंजाइलिक है, ये भी बेंजाइलिक था बट 1 डिग्री था, अब की बार बेंजाइलिक बेटा 3 डिग्री है तो ये ज्यादा बेटर है। और 2 वाला तो फिर प्रॉब्लम है, हायर ईएन पे एक वैकेंसी आना, तो इनमें से Best लोकेशन तो वैसे 1 और 3 है, और सबसे अच्छी अगर अपन कहें तो कौन सी, 1, क्योंकि यहाँ पे ओनली रेजोनेंस है, यहाँ रेजोनेंस के साथ साथ हाइपर कॉन्जुगेशन का इंपैक्ट भी आएगा। तो मिनिमम एनर्जी की बात करें तो अपने क्या देना है, 1 नंबर लोकेशन वाला जो एच है उसे होमोलिसिस कर लीजिए, तो 0 1.00 ये आंसर रहेगा। नेक्स्ट कहें हम इसके बाद, how many of following carbocation can undergo rearrangement. Rearrangement कौन सा शो करेगा? ये आपका 3 डिग्री कार्बोकैटायन है, अपडेट होने का कोई चांस नहीं है। ये 1 डिग्री है जो 2 डिग्री में अपडेट हो सकता है, ये वाला 1 डिग्री है जो 3 डिग्री में अपडेट हो सकता है, ये 1 डिग्री है जो 2 डिग्री में अपडेट होकर डांसिंग रेजोनेंस कर सकता है, ये 1 डिग्री है जो 3 डिग्री में अपडेट हो सकता है, ये 1 डिग्री है जो अपडेट नहीं हो पाएगा। कहाँ अपडेट करेंगे अपन? यहाँ अपन कहें तो ये वाला आपके पास 2 डिग्री है जो यहाँ जाके 3 डिग्री बन सकता है, तो ये हो जाएगा। ब्रिज हेड पे मत ले जाना इसे। यहाँ पे अपने पास 2 डिग्री है, 3 डिग्री बन रहा है पर बनाएंगे नहीं क्योंकि ब्रिज हेड पे पॉजिटिव नहीं ले जाना चाहते। ये 1 डिग्री है, ये आप 3 डिग्री बनाइए, साथ में एलाइल हो सकता है रीअरेंज। ये जो पॉजिटिव है इसके लिए आपके पास सीधा ऑप्शन तो ये है कि आप यहाँ पे ला रहे हैं थ्री डिग्री, नहीं, इसमें ज्यादा बेटर ऑप्शन है आप इस रिंग को कॉन्ट्रैक्ट करके ये वाली थ्री मेंबर रिंग बना दो और यहाँ पे प्लस जो आएगा फिर वो क्या शो करेगा, डांसिंग रेजोनेंस। तो बिल्कुल ये भी रीअरेंज हो सकता है। यहाँ वाले प्लस को आप यहाँ पे शिफ्ट करते हैं इस मेथिल को जंप करा के, तो इससे भी ऑक्सीजन के लोन पेयर का रेजोनेंस मिलता है, अच्छा है। इसको रीअरेंज नहीं कर पाओगे, यहाँ वाला प्लस इस में आ जाए तो ऑक्सीजन के लोन पेयर का रेजोनेंस करेगा। तो ओवरऑल रेजोनेंस रीअरेंज होने वाले जो कैटायन है one two three four five six seven eight और नाइन, तो आपके पास आंसर आएगा ये। नेक्स्ट देखिए भाई, the posi-, uh, positive charge of carbocation can be delocalized over how many oxygen atom in the, uh, resonating structure. कार्बोधनायन में उपस्थित धनात्मक आवेश अनुनादी संरचनाओं के कितने ऑक्सीजन पर विस्थापित होगा? बेटा ये पॉजिटिव अगर इस रिंग से रेजोनेंस करता है तो रेजोनेंस करते करते ये वाली कंडीशन आ जाएगी, इस ऑक्सीजन तक पहुंच जाएगा। एज यूजुअल ये वाला पॉजिटिव इधर जाता है तो यहां से भी ये बॉन्ड रेजोनेंस करता हुआ इसको यहां पे ले आएगा। जबकि यहां पे अपन कहें ये वाला पॉजिटिव इस सीओ पे नहीं आएगा, वजह उसकी क्या है भाई, आप इस बॉन्ड के बाद ये बॉन्ड अगर मूव भी कर दें, यहाँ पे प्लस ले आए तो उसके बाद ये बॉन्ड इधर शिफ्ट नहीं होता, तो ये वाला जो ऑक्सीजन है यहाँ पे आपका पॉजिटिव नहीं जाएगा, इस पे भी नहीं जाएगा क्योंकि ये मेटा लोकेशन है। तो आप चेक कर लो भले, ये यहाँ जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ जाएगा, उसके बाद यहाँ वाला पॉजिटिव सीधा यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। ये बीच की लोकेशन आती नहीं है कि अपन इस, इस पॉजिटिव को इस ऑक्सीजन पे लेके जाएं। तो ये दो लोकेशन इस पूरी स्ट्रक्चर में वो हैं, ये, ये और ये, ये तो वैसे ही माइनस एम है और ये मेटा लोकेशन पे होने की वजह से ऑक्सीजन का ये वो ऑक्सीजन है जहां पे पॉजिटिव मूव नहीं कर पाएगा। तो ओवरऑल कितने ऑक्सीजन पे मूव करेगा, वन और वन टू पे, तो आंसर आएगा zero two point zero zero. Next कहें हम इसके बाद, the purine heterocyclic occurs mainly in the structure of DNA. ये प्यूरिन बेस है, डीएनए में अवेलेबल होता है। Identify number of nitrogen atom having localized lone pair. तो आपको वो वाला नाइट्रोजन देखना है जहां का लोन पेयर लोकलाइज्ड है, मतलब रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं है, वो लोकलाइज्ड होगा। स्थानीकृत एक इलेक्ट्रॉन युग्म, एक तो बेटा ये है, एक ये है, एक ये है, ये तो बेटा रेजोनेंस नहीं करेगा तो सिस्टम में एरोमेटिसिटी कैसे आएगी, तो ये रेजोनेंस में बिजी है, इसको छोड़ दो, बाकी कोई भी रेजोनेंस में बिजी नहीं है। ये रिंग में सभी जो बॉन्ड है पाई वो रेजोनेंस कर रहे हैं, नाइट्रोजन के लोन पेयर नहीं, और ये वाला भी नहीं। तो टोटल लोकेशन कितनी, three zero three zero zero क्या जाएगा। नेक्स्ट देखें इसके बाद, In how many compounds d orbital involve in resonance? कितने अणुओं में डी कक्षक, कितने अणुओं में डी कक्षक अनुनाद में भाग लेगा? भाई डी ऑर्बिटल जहां रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करे, ये नेगेटिव Cl के डी ऑर्बिटल में जा सकता है, यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे अपन कहें तो ये पाई बॉन्ड जो है ये फॉस्फोरस के डी ऑर्बिटल की साइड मूव कर सकता है। यहाँ पे ये नेगेटिव चार्ज जो है फ्लोरीन के पास कोई डी ऑर्बिटल नहीं होता जहां डी ऑर्बिटल रेजोनेंस हो। पी एफ थ्री में ऐसा हो सकता है, ये पी एफ थ्री है, पी एफ थ्री में ये जो लोन पेयर हैं ये फॉस्फोरस के वैकेंट डी ऑर्बिटल की साइड डी ऑर्बिटल रेजोनेंस कर सकते हैं। और यहाँ पे अपन कहें ऑक्सीजन का लोन पेयर Cl के डी ऑर्बिटल में जा सकता है, तो पी एफ थ्री में सी, ओ सी एल टू में डी ऑर्बिटल रेजोनेंस हो सकता है, यहाँ हो लेगा। तो वन टू, अगर अपन यहाँ पे कहें एक तो फर्स्ट मॉलिक्यूल है जिसमें पॉसिबल है, एक से थर्ड मॉलिक्यूल है, फिर आपका ये फोर्थ है और ये लास्ट है। फोर ऐसे मॉलिक्यूल हैं जहां डी ऑर्बिटल रेजोनेंस में इन्वॉल्व है। यहाँ तो डी अवेलेबल ही नहीं है, यहाँ पे भी डी अवेलेबल ही नहीं है। इनमें डी है यूज होगा, डी है यूज होगा, यहाँ पे भी यूज होगा, यहाँ पे भी डी यूज होगा। तो ये बेटा पेपर का सॉल्यूशन था कि आपने पूरा सभी क्वेश्चन चेक कर लिए हैं, जहां आपका कोई डाउट रहा होगा उसका आपको सॉल्यूशन मिल गया होगा, जहां भी आपकी प्रॉब्लम है। ठीक है बच्चों, तो ऑल द वेरी Best, लगे रहिए आगे के DCM के लिए, ताकि आपका जो भी कुछ कमियां हैं वो बहुत अपडेट हो जाए। जय जय CLC, फिर मिलते हैं।